Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है मेरे बच्चों, ताकि आप अपने लाइफ में इतना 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 बहुत अच्छा कुछ कर सके। सो आज की कहानी जो मुझे सुनानी, आप सुनेंगे अपनी और सिर्फ अपनी शिप्रा मैम की जबानी बच्चों। और आज हम पढ़ने वाले हैं protozoal disease के बारे में। लास्ट क्लास में हमने वायरल डिजीजेस को खत्म किया और उम्मीद कर रही हूं कि सारी वायरल डिजीजेस आपने पढ़ी होंगी। आज हम protozoal disease के बारे में पढ़ने वाले हैं और उसमें शानदार जबरदस्त मोस्ट इंपॉर्टेंट डिजीज के बारे में आज हम बात करेंगे और वो है malaria. पर उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हैं या इंजीनियर बनना चाहते हैं तो आप हमारी बिल्कुल वेल ट्रेन्ड फैकल्टीज को फॉलो करिए और डेफिनेटली you will, uh, आप अपना पाथवे जो है पा सकते हैं, आप सक्सेसफुल हो सकते हैं, आप डेफिनेटली डॉक्टर बन सकते हैं। और उनमें से एक हूं मैं और मेरी एक्सपीरियंस टीम जो है वो आपको बिल्कुल आपके शिखर तक पहुंचा, पहुंचा कर ही दम लेगी, ये मैं आपको बार-बार बताती हूँ, ठीक है। आ, कई बार रुक जाती हूँ क्योंकि डायलॉग्स ऑब्वियसली मैं इतनी नेचुरल हूँ कि मैं कभी कुछ सोच के नहीं आती, जो मन आता वो बोलना शुरू कर देती हूँ। सो कुल मिला के if you want to become a doctor और इंजीनियर, आप फॉलो कर सकते हैं हमारी फैकल्टीज को because they are very experienced, very well trained and very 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 well educated. ये जो पढ़ाती हैं वही एग्जाम में आता है और इनमें से एक मैं हूं और आपको मैंने बहुत सारे प्रूफ दिए कि जो मैंने पढ़ा है वही आपके एग्जाम में आया। इसी के साथ आज हम अपनी पहली protozoal disease शुरू कर रहे हैं, वो है malaria. ठीक है, malaria अपने आप में एक पूरी कहानी है। ठीक है, malaria protozoal disease की सबसे इंपॉर्टेंट डिजीज है क्योंकि इसके लिए अभी तक कोई वैक्सीन नहीं बना है। कारण क्या है इसके बारे में भी हम अभी हम लोग आज ही के लेक्चर में जानेंगे। बहुत ही शानदार लेक्चर होने वाला है आज का, बिल्कुल मेरे साथ बने रहिए और आपको बहुत बेहतरीन मजा आएगा। So don't worry about it, okay. चलिए तो शुरू करते हैं। What is malaria? Malaria जो है वो है एक वेक्टर बॉर्न डिजीज। ठीक है, malaria किससे होता है? I don't think so ये मुझे बताने की जरूरत होनी चाहिए। चलिए शुरू करते हैं, फटाफट से करेंगे। ओके, malaria, ऐसे लग रहा है कि इस बोर्ड में मैं कितने दिनों बाद लिख रही हूँ। ठीक है, malaria किससे होता है? इसका कॉजेटिव एजेंट है प्लाज्मोडियम। ठीक है, प्लाज्मोडियम एक प्रकार का प्रोटोजोआ है। सो प्लाज्मोडियम से होने वाला रोग है, पर प्लाज्मोडियम ऐसे ही नहीं ट्रांसमिट हो जाता, इसके लिए हमें चाहिए है मॉस्किटो। ठीक है, इसके लिए हमें क्या चाहिए बच्चों? इसके लिए हमें चाहिए है एक वेक्टर। वेक्टर के थ्रू ही जो है ये ह्यूमन में ट्रांसमिट होता है और वेक्टर का नाम आप जानते हैं, it is nothing, it is a female anopheles mosquito. Female anopheles mosquito के गट से ये ह्यूमन बींग्स के ब्लड के अंदर ट्रांसमिट होता है आफ्टर हर बाइट। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि जो सलाइवा होता है उसमें इसका इन्फेक्शियस एजेंट होता है स्पोरोजोइट, जो ह्यूमन बॉडी में ट्रांसफर किया जाता है। तो प्लाज्मोडियम वेक्टर के थ्रू ह्यूमन बीइंग में ट्रांसफर होता है और इसके वेक्टर का नाम है फीमेल एनाफिलीज मच्छरनी। ठीक है, ओके। नाउ प्लाज्मोडियम जो है इसकी डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज है प्यारे बच्चों।
अलग अलग प्रकार की स्पीशीज है, ओके। अ, मतलब हम आखिरी में स्पीशीज के बारे में पढ़ेंगे, पर मैं आपको बता दूं कि malaria के ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्लाज्मोडियम जेनेरा है, इस जेनस की बहुत सारी स्पीशीज है, जैसे कि plasmodium vivax, ठीक है, ज्यादातर यही वाली malaria जो है वो ह्यूमन बींग्स को कॉज होती है, it is also called as relapse fever. फिर होता है आपका plasmodium falciparum, ठीक है, फैल्सीपेरम जो है it is one of the very very dangerous type of malaria, it is called as cerebral, cerebral, uh, cerebral malaria. Cerebral malaria इसको कहते हैं क्योंकि इसको दिमागी बुखार चढ़ जाता है, ठीक है। एक होता है प्लाज्मोडियम ओवेल, ठीक है, एंड प्लाज्मोडियम मलेराई, ठीक है। ये ह्यूमन बींग्स को ज्यादा नहीं होते, ज्यादा कॉमन है ये वाला और उसके बाद ये वाला। सो ये दोनों जो होते हैं ये ह्यूमन बींग्स को बड़े ही कॉमनली जो है malaria फैला देते हैं, ठीक है। malaria का जो आ, मतलब बेसिकली मैं कहूँ कि जो गंदा पानी होता है वहां पर malaria लार्वल पनपता है, ठीक है। बेसिकली गंदे पानी को कभी भी हमें इकट्ठा नहीं होने देना चाहिए, कंटिन्यूसली साफ सफाई बनी रहनी चाहिए, नहीं तो malaria जो है उस वो होने के ज्यादा चांसेस होते हैं, ठीक है। So Plasmodium is the causative agent, चार स्पीशीज है, वाइवैक्स, मलेरियाई, ओवेल एंड फैल्सीपेरम, ठीक है। उसके बाद female anopheles is the vector जो कि अपने सलाइवा के थ्रू इन्फेक्शियस एजेंट को ह्यूमन बींग्स तक ट्रांसफर करती है, ठीक है। अब आपको एक और चीज बता दूं, ठीक है, malaria का जो लाइफ साइकिल है, चलिए शुरू करते हैं, पहले बेसिक सी चीजें पढ़ लेते हैं, then will move to directly move to the life cycle, ठीक है। तो मैं आपको क्या बता रही थी, आ, मैं आपको बता रही थी कि इनका जो लाइफ साइकिल है, इस लाइफ साइकिल में दो फेजेस होते हैं, ठीक है। एक होता है एसेक्सुअल फेज, ध्यान से समझिएगा, इनके लाइफ साइकिल में दो फेज होते हैं, एक होता है एसेक्सुअल फेज, प्यारे बच्चों, और दूसरा फेज होता है बच्चों सेक्सुअल फेज, ठीक है। Second phase is the sexual phase, okay. अब आपको ये पता होना चाहिए कि दोनों फेजेस हो कहां रहे हैं, ठीक है। एसेक्सुअल फेज जनरली लोगों को कहता है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ह्यूमन बीइंग करते तो उनके में ही होता होगा, ना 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 ना, एसेक्सुअल फेज ह्यूमंस में होता है और सेक्सुअल फेज जो होता है वो फीमेल मॉस्किटो में होता है। क्लियर हुई इतनी बात? सारी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की तैयारी हम ह्यूमंस में कर लेते हैं, पर फिर भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसके अंदर होता है? फीमेल मॉस्किटो के अंदर होता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो आपको मैं बताऊं कि malaria के बेसिकली दो होस्ट हैं, ठीक है। malaria के कितने होस्ट हैं? दो होस्ट हैं। अब हमको ये पता लगाना है कि कौन सा प्राइमरी होस्ट है और कौन सा सेकेंडरी होस्ट है। चलिए इसकी कहानी हम लोग शुरू कर लेते हैं। डन हो गई इतनी बात। चलिए अब आइए लाइफ साइकिल से पढ़ने से पहले थोड़ी सी अपन लोग थ्योरी पढ़ लेते हैं। देखिए चलिए, इसका पैथोजन कौन है बच्चों, ये पूरे नोट्स आप लिखिएगा।
ओके, malaria का जो पैथोजन है, एक चीज और बता दूं कि अगर आप मेरी क्लास में आते हैं तो बिना एनसीईआरटी के आना नहीं, ठीक है। जो आओगे तो पढ़ना नहीं, ठीक है, जो पढ़ना नहीं है तो फिर आना ही मत। ओके, और एक बात और बता दूं, वैसे तो पूरा एनसीईआरटी में से ही क्वेश्चन आएगा, पर बहुत सारे लोग जो होते हैं वो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कोचिंग के मॉड्यूल सॉल्व करते हैं, उनके अकॉर्डिंग भी मले-, मैं malaria आज पढ़ाने वाली हूं, ताकि आप उस कोचिंग का मॉड्यूल सॉल्व करें तो भी आपको बन जाए। वैसे एग्जाम में जो एनसीईआरटी में लिखा वही आएगा, ठीक है। चलिए, तो malaria का पैथोजन कौन है? प्लाज्मोडियम, ठीक है। चारों, जो चारों स्पीशीज है उनके बारे में आखिरी में पढ़ेंगे। इसके दो होस्ट होते हैं, फीमेल एनाफिलीज मच्छरनी, सेक्सुअल फेज जो होता है फीमेल एनाफिलीज में होता है, ठीक है। ओके, द मलेरियल पैरासाइट जो होता है इसके गट में डेवलप होता है, इसीलिए हम फीमेल एनाफिलीज को डेफिनेट या प्राइमरी होस्ट कहते हैं। इसमें बहुत विवाद है, बहुत विवाद है, पर फिर भी मैं आपको बताऊं इसमें बहुत विवाद है, आज तक लोग ये नहीं प्रूव कर पा रहे हैं, पर आपको पता होना चाहिए कि फीमेल एनाफिलीज इसका प्राइमरी होस्ट है। क्लियर है? प्राइमरी होस्ट, ठीक है, जो रिजर्वायर होता है उसको हम प्राइमरी होस्ट कहते हैं। So she is the reservoir of malarial parasite, ऐसा हम मानते हैं, ठीक है। नाउ ह्यूमन बीइंग में एसेक्सुअल फेज होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया, और ह्यूमन बीइंग को इंटरमीडिएट या सेकेंडरी होस्ट कहते हैं। मतलब जिसके अंदर भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, जो रिजर्वायर होता है उसको हम प्राइमरी होस्ट कहते हैं, जिनके अंदर बाकी सारी चीजें जो फेजेस होती हैं, इंटरमीडिएट फेजेस होती हैं, उनको हम सेकेंडरी होस्ट कहते हैं। तो मच्छरनी यहाँ पर हमारे पास प्राइमरी होस्ट है और ह्यूमन बीइंग इंटरमीडिएट या सेकेंडरी होस्ट है। क्लियर हो गई इतनी बात? Plasmodium, vector female anopheles, life cycle asexual sexual होगा, सेक्सुअल इन द मच्छरनी and asexual in the human being. मच्छरनी जो है वो है प्राइमरी होस्ट और ह्यूमन बीइंग है सेकेंडरी होस्ट। क्लियर हो गया बच्चों इतनी बात कहानी आपको? चलिए अब हम शुरू करते हैं। <clears throat> ये एक वेक्टर बॉर्न डिजीज है, जैसा कि आपको पता है बिना वेक्टर के बीमारी ट्रांसमिट नहीं हो सकती है, ठीक है। जब तक फीमेल एनाफिलीज मच्छरनी किसी इन्फेक्टेड पर्सन के रक्त को, रक्त को नहीं चूसेगी तब तक ये इन्फेक्शन दूसरे को नहीं फैला सकती है। ऐसा नहीं है कि फीमेल एनाफिलीज मच्छरनी किसी को काटती नहीं है, नॉर्मली भी काट सकती है, पर फिर भी उसको malaria नहीं होगा। वही फीमेल एनाफिलीज मच्छरनी आपको इन्फेक्ट करती है जो किसी इन्फेक्टेड पर्सन को काट के आती है, क्योंकि वो उसके अंदर से गैमीट ले लेती है और फिर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करके फिर स्पोरोजोइट डेवलप करके आपको दे देती है। तो फीमेल एनाफिलीज मच्छरनी को पहले इन्फेक्टेड पर्सन को काटना जरूरी है, तभी वो आपको malaria फैला सकती है। इसीलिए अगर किसी के घर में किसी को malaria हुआ तो बाकी लोगों को भी होने के चांस हैं, क्योंकि उस एरिया में फीमेल एनाफिलीज मच्छरनी आ जाएगी, आपके घर के उस पर्सन को काट देगी और फिर आपको दचक देगी आके और आपको भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये person to person fomite borne infection नहीं है कि पर्सन टू पर्सन फैलता है, क्योंकि उस जगह पर मच्छर इतने ज्यादा थे, फीमेल एनाफिलीज मच्छरनी इतनी ज्यादा थी कि वो आप इन्फेक्टेड थे, आपको काटा और फिर दूसरे को भी काट दिया तो उसे भी हो गई, ठीक है। तो ये फैल लो तो malaria हो गया उसके दूर रहो ना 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 ना, ये कॉन्टेक्ट होने वाली डिजीज थोड़ी, it is a vector borne disease, ठीक है। तो वेक्टर है फीमेल एनाफिलीज, एक कैरियर होती है malaria पैरासाइट की। अब आइए इसकी हिस्ट्री के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि दो नोबेल प्राइज malaria के लिए दिए गए हैं and it is very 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 important बच्चों, इसकी हिस्ट्री से क्वेश्चन आ जाता है नीट वगैरह में, ठीक है।
सबसे पहले हम बात करेंगे 1880 लेवरॉन के बारे में, ठीक है। ये कौन है, देखिए <clears throat> इन्होंने ये बताया कि malaria जो है वो प्लाज्मोडियम द्वारा कॉज होता है, और ये तो मतलब रिवोल्यूशनरी डिस्कवरी है कि malaria प्लाज्मोडियम कॉज करता है। इट इज एन इवोल्यूशनरी जो है डिस्कवरी। 1907 में इन आदमी को, इस इन महान साइंटिस्ट को जो है नोबेल प्राइज दिया गया। क्लियर? तो लेवरॉन का नाम याद रखिएगा, नोबेल प्राइज मिला है because he discovered that the plasmodium causes the malaria. Clear? अब हम बात करते हैं sir Ronald Ross. It is, he is very very important scientist, और बिकॉज ऑफ आपका एग्जाम जो है इनके बारे में कई बार पूछा जाता है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। और ये एक इंडियन साइंटिस्ट है, इंडिया में थे, अल्मोड़ा में रहा करते थे। समझ में आ गई बात? ओके, तो ये अल्मोड़ा इंडिया में है, इंडियन साइंटिस्ट है, भले ही इनका ओरिजिन यहाँ का नहीं है पर ये रहे इंडिया में ही है। ओके, malaria, अ, अच्छा इन्होंने क्या बताया कि जो आपका malaria है वो कौन ट्रांसमिट करता है, फीमेल एनाफ्लीज मच्छरनी। तो Laveran discover that the plasmodium is the causative agent of malaria and Ronald Ross in the 1897 discovered और proved that the malarial parasite transmitted from the female anopheles मच्छरनी। आई होप कि इतना स्पीड काफी है आप लोगों के लिए, और तेज चलने की जरूरत नहीं और धीरे चलने की जरूरत नहीं है। क्लियर हो गई इतनी बात। और 1902 में इनको कब मिला है, ए, 1907 में, और इनको मिला है 1902 में नोबेल प्राइज। ठीक है, तो डिस्कवरी के लिए भी मिला और ट्रांसमिशन की कैरियर होता है इसके ट्रांसमिशन के लिए, इसके लिए भी नोबेल प्राइज मिला 1907 और 1902। डेट्स याद रखिएगा क्योंकि जिस भी पर्सन को बीमारी के लिए नोबेल प्राइज मिल रहा है, नीट में ये सवाल पूछा जाता है कि बताइए किसके लिए नोबेल प्राइज मिला। बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, मेरे राज दुलारों, मेरे जिगर के टुकड़ों, उसको याद रखना क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। मतलब कितनी, मतलब मैं बताऊं कितनी मतलब क्रांतिकारी डिस्कवरी यार, नहीं तो हम कभी भी मच्छर से बचने की कोशिश ही नहीं करते। अपन तो जो है और जो है, आ, जो है अंड बंडे कपड़े पहन के घूमते रहते। का क्यों हम बारिश में अपने आप को इतना प्रोटेक्ट करके रखते कि कहीं ये मच्छर नहीं आके हमें काट नहीं दे, malaria ना हो जाए। ठीक है, आजकल तो लोग कह रहे हैं, दरवाजे बंद करो malaria हो जाएगा, डेंगू हो जाएगा। तो बेसिकली हम लोगों को इतना ज्यादा, ए, जो है अवेयरनेस इसीलिए क्योंकि इनने डिस्कवर कर दिया, नहीं करते तो फिर खिड़की दरवाजे बनाने की जरूरत ही नहीं थी। ठीक है, चलिए <clears throat> मोड ऑफ ट्रांसमिशन की बात करते हैं। मोड ऑफ ट्रांसमिशन मैंने आपको पहले ही बताया कि जो भी इन्फेक्टेड पर्सन होता है उसका ये ब्लड सक करती हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करती हैं and they will develop the sporozoite into their gut, then they release the sporozoite into the saliva, और सलाइवा जब ये काटती हैं तो सलाइवा से स्पोरोजोइट तुम्हारे अंदर छोड़ देती हैं। ठीक है, तो ये आपको क्लियर हो गया कि mode of transmission is by the female anopheles मच्छरनी काट रही है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। चलो अब हम लोग अपनी लाइफ साइकिल शुरू कर रहे हैं। This life cycle is from NCERT, और मैं पहले ही आपको बता रही हूं कि क्वेश्चन आपको एनसीईआरटी से ही पूछा जाएगा, पर कई बार हम ऐसे मॉड्यूल अपनी बुक्स उठा लेते हैं जिसमें ये क्या है मीरोजाइट, जिसमें जितनी जरूरत होगी उतनी बताऊंगी मैं आपको। ठीक है, बहुत इसमें भी बहुत सारे फेजेस हैं, उतने फेज आपको पढ़ने नहीं है। ठीक है, जितने फेजेस की जरूरत है उतने फेज हम आज डिस्कस कर लेंगे। चलिए तो शुरू कर लेते हैं अपना लाइफ साइकिल बच्चों जी। चलो आओ, अब हम लोग malaria का लाइफ साइकिल शुरू करने वाले हैं।
बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। अब देखिए ध्यान से क्या बोल रही हूं मैं। सपोज दैट कि कोई ह्यूमन है, ठीक है। अब मैं ह्यूमन बनाने के उसमें तो नहीं हूं, ठीक है, अ, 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 ठीक, मान लो कि ये कोई ह्यूमन है, ध्यान से देखते जाना, ठीक है, ह्यूमन है, ओके डन हो गई इतनी बात। अब इस ह्यूमन को किसी मच्छरनी ने काटा, ठीक है। अब यहाँ पे मच्छर भी मैं बहुत अच्छा नहीं बना पाऊंगी, इसलिए मैं यहाँ पे ऐसे मच्छर बना देती हूँ, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर किसी मॉस्किटो ने ह्यूमन को काटा, ठीक है। मैं बहुत अच्छा मच्छर नहीं बना पाऊंगी, इसलिए मैंने ये बना दिया कि मॉस्किटो ने ह्यूमन को काटा। अब इस ह्यूमन बीइंग के अंदर ध्यान समझना, <clears throat> इस मच्छरनी ने इस ह्यूमन बीइंग के अंदर बहुत सारे ऐसे स्पिंडल शेप के जो है कुछ सेल्स रिलीज किए, ठीक है, जिन्हें हम कहते हैं स्पोरोजोइट। ध्यान से समझते जाना, ठीक है, जिन्हें हम क्या कहते हैं बच्चों, स्पोरोजोइट, ठीक है। पहले हम ह्यूमन बीइंग की कहानी कर रहे हैं, उसके बाद हम फिर मच्छरनी के अंदर की कहानी करेंगे। किसी मॉस्किटो ने ह्यूमन बीइंग को काटा और उसने उस ह्यूमन बीइंग को क्या दे दिए, स्पोरोजोइट, ठीक है। अब क्या हुआ, ये स्पोरोजोइट जो है भाई साहब, ये कहां पे आएगा बोलो, ये आएगा ह्यूमन बीइंग की ब्लड वेसल में। ये सारे स्पोरोजोइट कहां भरे हुए हैं बोलो मेरे साथ, ये स्पोरोजोइट कहां भरे हुए हैं बेटा जी, मेरे लल्ला जी? देखो तो लड़कियां बोलती हैं कि हमारा नाम नहीं लेते लड़कियां, अरे बेटा लल्ला लल्ली सब एक ही है, ठीक है। अब ये आया आपके ब्लड सर्कुलेशन में, ठीक है। The sporozoite will came into the blood circulation, clear, blood circulation में आ गया, ठीक। अब ध्यान से समझते जाना, ब्लड सर्कुलेशन के बाद ये गया आपके लीवर में, ठीक है। Sporozoite will move to the liver, यहां बना रही हूं लीवर, ध्यान से देखो। देन स्पोरोजोइट, थोड़ा बड़ा लीवर बना लेती हूं, ठीक है। देन स्पोरोजोइट जो है ये कहा गया आपके लीवर में, ठीक है, ये गया अपने लीवर में, यहां लिख दें लीवर, ठीक है, ध्यान से समझना, ओके। देन स्पोरोजोइट जो है वो आपके लीवर में गया, ये लीवर में पहुंच गया, ठीक। अब लीवर में क्या होती हैं, लीवर में सेल्स होती हैं, क्लियर। लीवर में क्या होती हैं बच्चों जी, लीवर में होती हैं सेल्स। ये बना ली लीवर की सेल। लीवर की सेल को हम क्या कहते हैं बोलिए, लीवर की सेल को मैडम जी हम कहते हैं हिपैटोसाइट। क्या कहते हैं, हिपैटोसाइट। जिसको नहीं पता है तो फिर वो अपने माथे में जो है एक चाटा मारे और अपने आप को याद दिलाए। हिपर कहते हैं लीवर को, तो उसकी सेल को क्या कहेंगे, हिपैटोसाइट, ठीक है। अब ये स्पोरोजोइट जो है भाई साहब कहां पहुंच गए अपने, कहां पर, हिपैटोसाइट्स में, ठीक है, लीवर के अंदर घुसे। अब <clears throat> जो है ध्यान से देखना, ये स्पोरोजोइट इसके अंदर घुसे हुए हैं लीवर की सेल के अंदर, ठीक है, डन हो गई, ठीक। अब समझना, कुछ समय के बाद, कुछ समय के बाद ये स्पोरोजोइट, ठीक है, ये बड़े ही थिक हो जाते हैं, ठीक है, ध्यान समझना। कुछ समय के बाद ये स्पोरोजोइट ऐसे थिक हो गए, थिक हो गए, ठीक, ये थिक हो गए, ठीक, एक थिक बनाई हूं, एक जगह पे नहीं बनाई हूं, ठीक है। इनको हम कहते हैं शाइजोंट। इनको हम कहते हैं बच्चों, किस कलर से लिखूं, ब्लैक से लिख देती हूं, इसे हम कहते हैं शाइजोंट। क्या कहते हैं बच्चों, शाइजोंट। क्लियर हुआ मेरी बात, क्या समझे? अभी रिवाइज कराऊंगी, टेंशन नहीं लो। इस स्टेज को हम कहते हैं शाइजोंट। जो आपके आ, क्या नाम है, स्पोरोजोइट हैं, वो हिपैटोसाइट के अंदर घुसे, वो बड़े मोटे मोटे तगड़े तगड़े हो गए, ठीक है।
और इन्हें हम कहते हैं शाइजोंट, ठीक है। अब क्या होगा, इस शाइजोंट में प्यारे लल्ला, इसमें होगा मल्टीपल फिजन, ठीक है। इस शाइजोंट में क्या होगा, मल्टीपल फिजन, ठीक है। मुझे नहीं पता कि यहाँ पे लाइफ साइकिल पूरा आएगा या नहीं आएगा, मैं ट्राई कर रही हूँ, ठीक है। इस शाइजोंट में होगा मल्टीपल फिजन, मल्टीपल फिजन होगा, ठीक है। मल्टीपल फिजन कैसा रिप्रोडक्शन है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है कि नहीं है, ठीक है। इसीलिए तो हम कहते हैं कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ह्यूमन के अंदर हो रहा है, ठीक है। तो ये शाइजोंट के अंदर मल्टीपल फिजन होगा, तो बहुत सारे छोटे छोटे सेल्स बनेंगे, बहुत सारे छोटे छोटे सेल्स बनेंगे। बेटा जी इन्हें अब हम स्पोरोजोइट नहीं कहते, अब हम इन्हें कहते हैं मीरोजोइट। क्लियर हो गया? थोड़ा सा साइड में लिख दिया है, मैं यहाँ पे लिखती हूँ, अदरवाइज आपको इधर से दिखेगा नहीं और फिर आप रोएंगे हुई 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 साइड में क्या लिखा है। इसे हम कहते हैं मीरोजोइट, ठीक है। क्लियर, ये बात आपको क्लियर हुई, ठीक। अब क्या होगा, मीरोजोइट का नंबर हिपैटोसाइट के अंदर बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा और आपकी हिपैटोसाइट बूम, ठीक है, फट जाएगी, ठीक है। ये इस पर जो है ध्यान से देखना, इसको मुझे फाड़ना पड़ेगा और इसके लिए मुझे व्हाइट कलर चाहिए, ठीक है। अब ये मीरोजोइट बने और ये जो आपकी हिपैटोसाइट है अब ये फट जाएगी, क्योंकि लोड ऑफ मीरोजोइट जो है वो इन्हें फाड़ देगा। ये हिपैटोसाइट बच्चों जी फट गया, ठीक है, ये हिपैटोसाइट फट गई। क्लियर हुई इतनी बात आपको, ठीक है। अब ध्यान से समझिए, समझते जाइएगा नहीं तो काम गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। देखो इधर, देखो इधर आओ, जल्दी आओ, है ना, ये देखो, क्लियर है। अब ये दो कहानी कर सकती है, ठीक है। अब ये दो कहानी कर सकती है। थोड़ा सा मैं लीवर भी और बड़ा बना लेती हूँ, लीवर भी थोड़ा सा और बड़ा बना लेती हूँ, ठीक है, नहीं तो फिर हम और कैसे काम करेंगे। लीवर थोड़ा इतना बड़ा बना लेती हूँ, ठीक है। नाउ ध्यान से देखना, मीरोजोइट अच्छे से लिख दूं क्या? चलो मैम लिख दो, जो मन करे आपका लिख डालो, ठीक। देखो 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 जल्दी आओ, बड़ी मजेदार चीज पढ़ रहे हैं। Malaria is one of the favourite topic of mine, बड़ा मजा आता है इसको पढ़ाने में और आपको भी मजा आएगा, ठीक है। अब क्या हुआ बच्चों जी, ध्यान से देखना, अब हिपैटोसाइट बर्स्ट हो गए, अब हिपैटोसाइट बर्स्ट हो गए तो जितने भी मीरोजोइट थे वो बाहर आ गए, ठीक है। अब ये मीरोजोइट जो है ये बेटा जी कहाँ चले जाएंगे, आपके ब्लड सर्कुलेशन में, क्लियर। और बाकी क्या कर सकते हैं, बाकी दूसरी हिपैटोसाइट को भी इन्फेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। क्लियर हुई बात, क्या बोल रही हूं मैं, क्या बोल रही हूं समझ में आ रहा है आपको? तो क्या हो सकता है कि जैसे ही हिपैटोसाइट बर्स्ट हुई, ये जो आपके मीरोजोइट दिख रहे हैं, ठीक है, ये आपके क्या दिख रहे हैं बच्चों, मीरोजोइट दिख रहे हैं, या तो ये दूसरे हिपैटोसाइट को इन्फेक्ट करें या तो ये ब्लड सर्कुलेशन में आ जाए, क्लियर, ठीक है। अब आप देखो कि क्या यहां पर कोई इरिथ्रोसाइट इन्वॉल्व है क्या, बोलो। अच्छा, आपका शाइजोंट में मल्टीपल फिजन हुआ, शाइजोंट में मल्टीपल फिजन हुआ जिससे बहुत सारे मीरोजोइट बने, तो इसको हम क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को हम कहते हैं शाइजोगोनी। आप लिखते जाइएगा मेरे साथ क्योंकि मुझे हो सकता है थोड़ा सा मिटाना भी पड़े, ठीक है। इस प्रोसेस को हम कहते हैं शाइजोगोनी, ठीक है। क्या कहते हैं बच्चों जी, शाइजोगोनी। ये कौन सी शाइजोगोनी है, आरबीसी के पहले की शाइजोगोनी है, तो इसे हम कहते हैं प्री इरिथ्रो Erythrocytic schizogony. Clear हो गई बात? फिर से एक बार रिवाइज कर लें ये वाला फेज। चलिए देखते हैं। ह्यूमन बीइंग को मॉस्किटो ने बाइट किया और उसने अपने सलाइवा से बहुत सारे स्पोरोजोइट ह्यूमन बीइंग के ब्लड सर्कुलेशन में दे दिए। ब्लड सर्कुलेशन से घूमते फिरते वो कहाँ पहुंच गए? लीवर सेल के अंदर पहुंच गए, क्योंकि लीवर के अंदर बहुत सारा न्यूट्रिशन होता है ये, ठीक है, बहुत सारा न्यूट्रिशन होता है और वो न्यूट्रिशन खींचते जा रहे, खींचते जा रहे, खींचते जा रहे, खींचते जा रहे और लीवर की सेल के अंदर मल्टीप्लाई करते जा रहे, करते जा रहे, करते जा रहे, करते जा रहे। और फिर एक समय ऐसा आएगा, अच्छा देखो पहले क्या हुआ, साइजोंट हुआ, साइजोंट स्टेज बनी। साइजोंट कैसे बनती है? The sporozoite, sporozoite which are in the hepatocyte they get thick, बहुत मोटे मोटे हो गए, इसको कहते हैं शाइजोंट, ठीक है। अब इसी शाइजोंट में हुआ मल्टीपल फिजन, तो ये कौन सा रिप्रोडक्शन है? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। तो हम ये कह सकते हैं कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है पहले कहां पर होता है? लिवर में होता है। ये याद रखिएगा कि सबसे पहले malaria के लाइफ साइकिल में ह्यूमन बीइंग में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहाँ होता है? तो लीवर में होता है, ठीक है। फिर आपके हिपेटोसाइट फट गए, अब मीरोजोइट ब्लड में रिलीज हो गए और कुछ नए मीरोजोइट जो है वो दूसरे हिपेटोसाइट को इन्फेक्ट कर ले और ये साइकिल कंटिन्यूअसली चलता रहा, ठीक है। वो, वो आठ, आठ दिन तक, पहला सिम्टम आने में आठ से दस दिन लग जाते हैं, आठ दस दिन तक यही कहानी चल रही है। अब ब्लड सर्कुलेशन में पहुंच गए सारे मीरोजोइट, ठीक है। थोड़ा ब्लड वेसल में छोटा बना लेती हूँ, क्योंकि छोटा इसलिए बना रही हूँ क्योंकि हमको जो है जगह की जरूरत है, ओके। अब ये ब्लड सर्कुलेशन में पहुंच गए, ठीक है, मीरोजोइट यहाँ पे पहुंच गए, ठीक। अब क्या होगा, ध्यान से देखो, ठीक। अब ये मीरोजोइट, ये आपकी आरबीसी है, ठीक है, ये आपकी मैंने आरबीसी बनाई है, ठीक है। अब ये आर, ये जो है मीरोजोइट आरबीसी के अंदर घुस के एक और कहानी करेंगे, ठीक है। ये मीरोजोइट ये किसके अंदर घुस गए हैं बेटा जी? आरबीसी के अंदर। This is RBC and this is merozoite, ठीक है, मीरोजोइट, ठीक है। अब दूसरे में देखोगे कि ये जो मीरोजाइट है ये अलग ही कहानी कर रहे हैं। ये क्या करते हैं, मीरोजोइट क्या है, इन्फेक्शियस जो है एजेंट है, प्लाज्मोडियम का एक स्टेज है, ठीक है। अब ये क्या करेगा कि ये पर्पल कलर का ही बनाती हूं, ये अपने न्यूक्लियस को एक साइड पे फेंक देगा, ठीक है, और एक वैक्यूल लाइक अरेंजमेंट बना देगा, रिंग शेप का दिखाई दे रहा है। क्लियर हो रहा है ये बात आपको जो समझा रही हूं मैं? ये मीरोजोइट क्या है, एक सेल है प्लाज्मोडियम की, और इसने अब क्या किया, चेंज किया और इसने अपने न्यूक्लियस को एक कोने में फेंक दिया, दूसरे कलर से लिखती हूं, इसने अपने न्यूक्लियस को एक कोने पे फेंक दिया, दिस इज न्यूक्लियस बेटा जी, और ये है वैक्यूल, और एक वैक्यूल डेवलप कर लिया। अब आपके मन में सवाल होगा कि मीरोजोइट ही क्यों नहीं रहा, ऐसा क्यों हो गया? बेसिकली आपके इम्यून सिस्टम से बचने के लिए सारे चेंजेस कर रहा है। अब इम्यून सिस्टम मारने आया मीरोजोइट का, पता चला प्लाज्मोडियम ही बदल गया, कुछ और ही बन के बैठा हुआ है। तो बेसिकली वो अपने ऊपर बहुत सारे चोले पहन लेता है कि भैया मुझे पकड़ मत लेना, तो अब इम्यून सिस्टम से बचने के लिए वो सारे ये चेंजेस कर रहा है, ठीक है। और अब हम स्टेज को प्यारे बच्चों जी क्या बोलते हैं, इस स्टेज को हम कहते हैं, कौन से कलर से लिखूं, एक तो कलर का शॉर्टेज इसमें इतना ज्यादा है कि मैं क्या करूं यार, ठीक है। इस स्टेज को, ये वाली स्टेज को जो रिंग शेप की आपको दिखाई दे रही है, रिंग शेप की, रिंग शेप्ड, रिंग शेप की जो स्टेज दिखाई दे रही है, इसे हम कहते हैं ट्रोफोजोइट। क्या कहते हैं हम इसे? ट्रोफोजोइट, ठीक है।
आई थिंक यहाँ पे थोड़ा सा वो हो रहा है, ये बोर्ड में यही प्रॉब्लम है, बोर्ड में प्रॉब्लम तो नहीं है, खैर मेरी हैंडराइटिंग में प्रॉब्लम है, मैं इतना बड़ा बड़ा लिखती हूँ, ठीक है। ये बन गया ट्रोफोजोइट, क्लियर हुआ, ये बन गया ट्रोफोजोइट। तो यहाँ मीरोजोइट था, अब ये बन गया ट्रोफोजोइट, ठीक है। अब इसमें भी क्या होगा पता तुम्हें, इसमें भी होगी शाइजॉन्ट स्टेज, ठीक है, इसमें भी क्या होगी शाइजॉन्ट स्टेज, ठीक है। Let me make the RBC, ठीक है। अब ठीक है, ये हो गया शाइजोंट। शाइजोंट कैसे होता है कि जो पैथोजन होता है वो बड़ा मोटा मोटा सा हो जाता है, ठीक है। तो बड़ा बनाओ जरा मोटा मोटा सा, आ जाओ बजा बच्चों जी। देखो अब ये क्या हुआ, ठीक है, ये जो ट्रोफोजॉइट है ये मैच्योर हुआ, ये ट्रोफोजॉइट मैच्योर होकर कुछ ऐसा सा बन गया, मोटा मोटा सा, ठीक है। इसको हम क्या कह सकते हैं, मैच्योर ट्रोफोजॉइट है ये, mature trophozoite inside the RBC. इसको हम कहते हैं बेटा जी, रेड कलर से लिख रही हूँ, erythro erythrocytic cytic schizogony. I hope it is visible to you बच्चों, ठीक है। मैं डब्बे में बंद कर देती हूँ सारी शाइजोगोनीज को, ठीक है, क्लियर, ठीक है। ध्यान से सुनो मेरी बात, एक बार ध्यान से सुनो, ठीक है। इजंट इट सो बैड, फिर से लिखूंगी मैं, बड़ा ही गंदा दिख रहा है ये। चलो देखो ध्यान से, इट इज इरिथ्रोसाइटिक शाइजोगोनी। ओ मैम बड़ा सुंदर, पहले ही से ही ज्यादा वही ज्यादा ठीक दिख रहा था, पर चलो ठीक है। ये एक नंबर, ये दो नंबर। चलिए समझते हैं क्या हुआ। हमारे पास लीवर में लीवर सेल फटी, मीरोजोइट जो है ब्लड सर्कुलेशन में आया और उसने आरबीसी को इन्फेक्ट किया। अब ह्यूमन इम्यून सिस्टम से बचने के लिए, ह्यूमन इम्यून सिस्टम से बचने के लिए उसने अपने आप अंदर चेंज किया, उसने अपने न्यूक्लियस को फेंक दिया। कहां फेंक दिया? कोने पे, और अपने अंदर क्या डेवलप किया, वैक्यूल बना लिया। और थोड़ी देर के बाद मतलब क्या होता कि इम्यून सिस्टम पहचाने नहीं, मीरोजोइट को मारने आए, हम ट्रोफोजोइट बन चुके हैं, ठीक है। और थोड़ी देर के बाद ये भी मोटा मोटा हुआ, ये भी, ये कौन सा स्टेज है, ये शाइजोगोनी है, शाइजोन स्टेज है। अब इसमें क्या होगा बच्चों जी, बोलो मेरे साथ, बोलो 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 बोलो, अब क्या होगा बोलो, ये भी, इसमें भी क्या होगा बच्चों, मल्टीपल फिजन, ठीक है। इसमें भी क्या होगा, multiple fission, same to same वही कहानी है, मल्टीपल फिजन होगा, ठीक है। मल्टीपल फिजन होगा तो यहाँ पे पर्पल कलर से बनाया था, यहाँ पे किसी और कलर से बना लेते हैं, ठीक है, मल्टीपल ब्लैक कलर से, ठीक है। अब इसमें मल्टीपल फिजन होगा तो यहाँ पर भी फिर हमारे पास क्या बन जाएंगे, मीरोजोइट, ये बन गए मीरोजोइट। बोलो मल्टीपल फिजन हुआ, बहुत सारे मीरोजोइट बन गए, ये बन गए मीरोजोइट। बोलो अब क्या होगा, बस लोड बढ़ेगा, आरबीसी फट जाएगी, ठीक है। अब क्या होगा बोलो, आरबीसी फट गई, ये आरबीसी फट गई, आरबीसी फट गई तो मीरोजोइट बाहर आ गए। अब ये मीरोजोइट क्या कर सकते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनो। अब ये मीरोजोइट क्या कर सकते हैं वो देखते हैं। या तो ये मीरोजोइट, ठीक है, या तो ये मीरोजोइट एक नई आरबीसी को इन्फेक्ट कर सकता है, यहाँ आरबीसी बनाने का ही जगह नहीं है, ठीक है। या तो ये मल्टीपल फिजन यहां से मिटा रही हूं मैं, ठीक है, मल्टीपल फिजन होगा, ठीक है, और या तो ये मीरोजोइट नई आरबीसी को इन्फेक्ट करेंगे, या तो ये मीरोजोइट नई आरबीसी को इन्फेक्ट करेंगे। क्लियर? तो क्या क्या हुआ ध्यान से देखो, यहाँ पर हुआ मल्टीपल फिजन, एमएफ लिख देती हूँ, ये क्या बन गया मीरोजोइट, यहाँ पे बस्ट हो गया। ठीक है, अब हम इसको इरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी कहते हैं। क्लियर है, समझ में आ गई बात, इसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं, डन हो गया। ठीक है, तो ये पूरा साइकिल अभी किसके अंदर चल रहा है, ये देखो, ये पूरा साइकिल थोड़ा सा और लूँगी, ठीक है, जगह में ला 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 ला, ठीक है, ध्यान से देखो इधर, इसी में बना दूं सोच रही हूँ, है ना, क्योंकि फिर गचपच होगा। ये पूरा साइकिल जो है ये किसके अंदर हो रहा है बेटा जी, ये पूरा, अभी मुझे यहाँ पे और जरूरत है थोड़ी सी, ठीक है, ब्लैक कलर से बनाती हूँ। ये पूरा साइकिल किसके अंदर हो रहा है बेटा जी, ये पूरा साइकिल हो रहा है ह्यूमंस के अंदर। ये पूरा साइकिल किसके अंदर हो रहा है, ह्यूमंस के अंदर। ठीक है, ये किसके अंदर हो रहा है, ह्यूमंस के अंदर। और आप यहाँ पर देख रहे हो कि ह्यूमंस के अंदर कहीं भी कहीं भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ ही नहीं। ह्यूमंस के अंदर कहीं आपको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दिख रहा है क्या? नहीं। एक बार फिर से समझ लेते हैं, इतनी बात आपको क्लियर हो गई है ना? चलो देखो, चलो अब ध्यान से देखो, मैं सोच रही हूँ पूरा ह्यूमन का यहाँ पे बना देती हूँ, मच्छर का दूसरे पेज बना दूंगी, नहीं तो हो जाएगा गिच पिच। ठीक है, तो प्री इरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी कहाँ होती है? लिवर में। इरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी कहाँ होती है? आपका आरबीसी के अंदर। नाउ जब आरबीसी फटी, ध्यान से सुनना, जब आरबीसी फटी तो उससे भयंकर वाले मीरोजोइट रिलीज हुए। रिलीज हुए कि नहीं हुए? यहाँ से बहुत सारे मीरोजोइट रिलीज होंगे कि नहीं होंगे? सारे में मल्टीपल फिजन हो रहा है, याद रखिएगा। यहाँ से, अरे यार कैसा, बहुत दिनों के बाद बोर्ड में लिखो तो ऐसा लगता है पैरों से लिख रहे हैं, वैसे भी मैडम आप बहुत सुंदर तो लिखती नहीं थी। ठीक है, तो यहाँ से क्या रिलीज होगा? बहुत सारे मीरोजोइट रिलीज हुए। अब क्या होगा, ठीक है, अब ध्यान सुनना, कुछ मीरोजोइट तो नई आरबीसी को इन्फेक्ट करेंगे, हाँ मैम ये तो समझ गए, कुछ मीरोजोइट तो न्यू आरबीसी को इन्फेक्ट करेंगे, ठीक है, न्यू आरबीसी। अच्छा, और कुछ मीरोजोइट का क्या होगा वो मैं अभी आपको बताती हूँ। ये नए मीरोजोइट्स हैं, ठीक है, ये न्यू मीरोजोइट, ठीक। अब ध्यान से समझते जाना, जब एक फुल्ली मैच्योर, ये जो आपका फुल्ली मैच्योर आरबीसी है जिसके अंदर मीरोजोइट भरे हुए हैं, इसके अंदर एक पिगमेंट बनने लगता है, रेड रेड से बना रही हूँ, फुल्ली मैच्योर आरबीसी जिसके अंदर मल्टीपल फिजन कर करके कर करके कर करके मीरोजोइट भरे हुए हैं, आरबीसी है, तो ये मीरोजोइट क्या करते हैं, हीमोग्लोबिन को डिस्ट्रॉय करने लगते हैं। तो हीमोग्लोबिन जब डिस्ट्रॉय होता है तो एक पिगमेंट बनने लगता है जिसे हम कहते हैं हीमोजोइन। क्या कहते हैं बच्चों? हीमोजोइन। ठीक है, जब आरबीसी फटेगी तो ये हीमोजोइन भी बाहर आएगा, ठीक है, हीमोजोइन भी बाहर आएगा। अब ये जब हीमोजोइन बाहर आएगा तो ये ब्लड सर्कुलेशन में भी आएगा और ये बाकी सारी सेल्स में भी जाएगा कि नहीं जाएगा, ठीक है, ओके। अब ये आपको मैं बता रही थी, ठीक है, अब ये समझ में आया। अब ये हीमोजोइन जो है ये मीरोजोइट्स के अंदर भी भरा हुआ है, पूरा आरबीसी के अंदर भी भरा हुआ है। जैसे ही ये हीमोजोइन ब्लड सर्कुलेशन में आता है वैसे ही आपका फर्स्ट सिम्टम आता है।
फर्स्ट सिम्पटम क्लियर, ठीक है। तो आपने कभी देखा होगा कि जब malaria जो का बुखार जो होता है, कई टाइप की malaria में आ, मतलब कि कंटिन्यूअसली नहीं चढ़ा होता है, जिस समय आरबीसी बस्ट होती हैं, जिस समय आपकी रेड ब्लड सेल बस्ट होती हैं, तो उससे बहुत सारा हीमोजोइन निकलता है, एक पिगमेंट होता है जो कि खतरनाक होता है। ये हीमोजोइन जो पिगमेंट बनता है हीमोग्लोबिन के डिस्ट्रक्शन से बनता है, और हीमोजोइन जब ब्लड सर्कुलेशन में आता है तो आपको बुखार आती है, आपको ठंड दे के बुखार आती है। क्लियर? तो जब जब आपकी बुखार आ रहा है तो आप ये समझो कि आपकी आरबीसी रप्चर हो रही है, हीमोजोइन बाहर आ रहा है, जिससे आपको ठंड दे के बुखार आ रही है। तो इस पूरी कहानी में करीब आठ दिन लगते हैं। समझ में आई बात कि पूरा हीमोजोइन रिलीज होने में आठ दिन लगते हैं। जब जब malaria का पैरासाइट अपना लाइफ साइकिल पूरे करेगा, हीमोजोइन रिलीज होगा, तब तक आपको बुखार आएगी। बहुत सारे बुखारें malaria ऐसे होते हैं जिनमें आठ आठ बारह बारह घंटे बुखार आता है, जैसे वाइवैक्स में लगातार बुखार नहीं आता, रात में बुखार आता है, क्योंकि हीमोजोइन जब जब हीमोजोइन निकलेगा तब तक बुखार आएगी। तो हम ये मानते हैं कि कुछ घंटे लगते हैं लाइफ साइकिल पूरा होने में। अच्छा, ये पूरी कहानी को वैसे आठ दिन लगते हैं। आठ दिन के बाद, एंट्री के बाद आठवें दिन में आपका पहला सिम्टम आएगा। क्लियर हो गई बात? ठीक है, अब समझो ये जो मीरोजोइट निकले हैं, ये जो मीरोजोइट निकले हैं, ये क्या करते हैं, ये थोड़े से मैच्योर हो जाते हैं, बड़े बड़े हो जाते हैं। ठीक है, थोड़ा अलग अलग कलर के बना लूं, ये थोड़े से मैच्योर हो जाते हैं और थोड़े से बड़े बड़े हो जाते हैं। मीरोजोइट जो है ये मैच्योर हो जाएँगे थोड़े से, ओके, और ये थोड़े बड़े बड़े हो जाएँगे। ठीक है, अब जो ज्यादा बड़ा है उसको हम कहते हैं मेगागैमीटोसाइट, मेगा गैमीट कह दो, मेगागैमीटोसाइट कह दो, मेगागैमीटोसाइट। और जो छोटा है उसको कह दो माइक्रोगैमीटोसाइट। देखो इसको हम कंसिडर कर रहे हैं माइक्रोगैमीटोसाइट। माइक्रोगैमीटोसाइट ये मेल बनेगा, ठीक है, और ये बनेगा फीमेल। ठीक है, मतलब ये सिर्फ सोचने की कहानी है। क्लियर हो गई इतनी बात? ठीक है, अब समझना ध्यान से क्या बोल रही हूं मैं। थोड़ा सा और ऊपर बना लूं क्या, यहाँ जब जगह है थोड़ा सा और ऊपर बना लेती हूँ। चलो इसको और थोड़ा सा, ताकि तुम लोगों को और क्लियर हो, और इसको थोड़ा सा और बना लेती हूँ। ठीक है, ओके, हीमोजोइन रिलीज हुआ। इस कहानी को सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगी, जब ये कहानी को, ये वाली कहानी को हम कहते हैं exo erythrocytic cycle, exo erythrocytic cycle या शाइजोगोनी, एक्सो एरिथ्रोसाइटिक साइकिल बोल दो। क्लियर हो गया, क्योंकि आरबीसी के बाहर हो रहा है, हीमोजोइन रिलीज हुआ, बुखार आई, एक्सो एरिथ्रोसाइटिक, प्री एरिथ्रोसाइटिक साइकिल लिवर में, एरिथ्रोसाइटिक लिवर में, एक्सो एरिथ्रोसाइटिक आपके हीमोजोइन रिलीज हो रहा है, बुखार आ रहा है। अब ये जो मीरोजोइट निकले, अब यहां पर आ जाओ बच्चों, ये जो मीरोजोइट निकले हैं, ये जो आपके मीरोजोइट निकले, मीरोजोइट, ठीक है, रिलीज आरबीसी फटी, और ये जो मीरोजोइट निकले हैं प्यारे बेटा जी, ये होंगे थोड़े से बड़े। ठीक है, अब एक जो होगा वो होगा छोटू सा, ठीक है, थोड़ा बड़, कम बड़ा होगा, और एक होगा थोड़ा ज्यादा बड़ा। ठीक है, डन। इसको हम कहते हैं, ध्यान से सुनना, इसको हम कहते हैं मेगागैमीट, मेगागैमीट, ओके, और इसे हम कंसिडर करेंगे फीमेल, ठीक है, और इसे हम कहते हैं माइक्रोगैमीट, माइक्रोगैमीट, गैमीट, और इसे हम कंसिडर करेंगे मेल, ठीक है। क्लियर हो गया इतनी बात, मेल क्लियर है, क्लियर है। अब आएगी मच्छरनी, हाय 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 हाय, ठीक है। ये सारी कहानी कहाँ चल रही है, आपके ब्लड में चल रही है। अब आई मच्छरनी, अब आई जब बेटा जी मच्छरनी, मच्छरनी को ऐसे बना लेती हूं मैं, ठीक है। ये आया मॉस्किटो, मॉस्किटो, और मॉस्किटो ने मेल और फीमेल दोनों को सक कर लिया, सक, क्लियर। इसीलिए इस पूरी कहानी को हम एक्सोएरिथ्रोसाइटिक साइकिल कहते हैं, क्योंकि सब कुछ आरबीसी के बाहर हो रहा है, ठीक है, पूरे ब्लड में हो रहा है, ठीक है, आरबीसी के अंदर ये वाली कहानी हुई। क्लियर। एक बार समझा दूं, ह्यूमन की कहानी समझा दूं, आ जाओ देखो ध्यान से क्या हुआ। सबसे पहले मॉस्किटो आया, ठीक है, उसने पूरा ब्लड सके, नंबर वन, मैं नंबर वन नंबर टू डाल देती हूँ, चलो नंबर वन फेज में क्या हुआ, सबसे पहले मॉस्किटो आया, उसने सक किया ब्लड को और स्पोरोजोइट को अपने मुंह में, स्पोरोजोइट को ब्लड में दे दिया, ठीक है। सक किया तो जब सक करेगा तो ब्लड तो लेगा ही, साथ में स्पोरोजोइट डाल दिया। अब स्पोरोजोइट कहाँ पहुंचे, ब्लड सर्कुलेशन में पहुंचे, ठीक है। ब्लड सर्कुलेशन से कहां पर आ गए, लीवर में आ गए। अभी आरबीसी में नहीं आए हैं, इसलिए हम इसको कहते हैं प्री एरिथ्रोसाइटिक शाइजोगोनी। अब ये जो आपके स्पोरोजोइट है ये आपके लीवर की सेल में घुस गए, which is called as hepatocyte. अब ये हो गए मोटे मोटे, जिनको हम कहते हैं शाइजोंट। क्या कहते हैं, शाइजोंट। और इन्हीं शाइजोंट में क्या हुआ बेटा जी, मल्टीपल फिजन लिखा हुआ है, मल्टीपल फिजन हुआ तो काफी सारे क्या बन गए। अब हम इनको स्पोरोजोइट नहीं कहेंगे, अब इनको कहेंगे हम मीरोजोइट। क्या कहेंगे, मीरोजोइट। लोड बढ़ता गया आरबी हिपेटोसाइट पे बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, हिपेटोसाइट बूम फट गए। अब या तो ये मीरोजाइट न्यू हिपेटोसाइट को इन्फेक्ट करे, या तो ब्लड सर्कुलेशन से ब्लड सर्कु ब्लड में आ जाए, ब्लड से ही किसको इन्फेक्ट करेंगे, आरबीसी को। अब सारी कहानी आरबीसी के अंदर चलना है, इसलिए इसका नाम क्या हो गया, एरिथ्रोसाइटिक शाइजोगोनी। तो ये कौन सा स्टेप हो गया, थ्री, ये कौन सा स्टेप हो गया, फोर, ठीक है, ये कौन सा हो गया स्टेप फोर, एरिथ्रो, एरिथ्रोसाइटिक शाइजोगोनी। अब इम्यून सिस्टम से बचने के लिए आपका जो मीरोजोइट है वो अपने आप को चेंज कर लेता है आरबीसी के अंदर, वो अपना न्यूक्लियस किनारे फेंक देता है और वैक्यूल बड़ा सा बना लेता है, it is called as trophozoite. ये एक रिंग शेप का स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब क्या होता है, फिर वो भी किसमें कन्वर्ट होगा बेटा जी, शाइजोंट स्टेज में, मोटा मोटा हो गया, ठीक है, मोटा मोटा हो गया, शाइजोंट हो गया। इसमें भी क्या होगा बेटा जी, मल्टीपल फिजन। क्या होगा, मल्टीपल फिजन। पर जब ये शाइजोंट स्टेज पे है और मल्टीपल फिजन हो रहा है तो वो आरबीसी का ब्रेकडाउन, हीमोग्लोबिन का ब्रेकडाउन कंटिन्यूअसली हो रहा है और इसमें एक पिगमेंट बन रहा है जिसे हम कहते हैं हीमोजोइन। हीमोजोइन एक पिगमेंट है जो कि हीमोग्लोबिन के टूटने से बना है, ये बड़ा ही खतरनाक होता है। अब इसमें होगा मल्टीपल फिजन, एमएफ लिखा है, मल्टीपल फिजन से काफी सारे क्या बनेंगे, मीरोजोइट। ये क्या है बच्चों जी, ब्लैक वाला क्या है, मीरोजोइट, ठीक है, ये है मीरोजोइट। मीरोजोइट बनेंगे, आरबीसी पे लोड बढ़ेगा और ये आरबीसी फट जाएगी। अब आरबीसी फटेगी तो हीमोजोइन भी बाहर निकलेगा और मीरोजोइट भी बाहर निकलेंगे। अब या तो ये मीरोजोइट न्यू आरबीसी को इन्फेक्ट करे, या तो ये मीरोजोइट जो है उसका क्या होगा बताऊंगी। अब जैसे ही हीमोजोइन जो है ब्लड में आता है, ठीक है, अभी आरबीसी के अंदर घुसा हुआ था, आरबीसी फटी तो पूरे बॉडी में फैलना शुरू हो गया, ठीक है, अभी आरबीसी के अंदर ट्रेवल कर रहा था, आरबीसी फटी तो प्लाज्मा में आया, प्लाज्मा से पूरे बॉडी में फैल गया, पूरी बॉडी में जैसे ये डिस्पर्स होगा आपको आएगा फीवर और पहला बुखार, ठीक है। तो ये पूरी कहानी में आठ दिन लगते हैं, ठीक है।
अब मीरोजॉइड जो निकले, ठीक है, कुछ मीरोजॉइड तो नई आरबीसी को इन्फेक्ट किए, और इस कहानी को हम जब ध्यान सुनना, नए आरबीसी को इन्फेक्ट किया तो आपका एरिथ्रोसाइटिक साइकिल चल रहा है, पर अगर आपने नहीं इन्फेक्ट किया तो अब आप आ गए हो एक्सोएरिथ्रोसाइटिक साइकिल, एरिथ्रोसाइट से बाहर, ठीक है, और आपने मीरोजॉइड को डेवलप किया, एक बड़ा मीरोजॉइड में बड़ा सेल बना जिसको कहते हैं मेगागेमिटोसाइट, और एक छोटा बना जिसको कहते हैं माइक्रोगेमिटोसाइट, ठीक है, और मेगागेमिटोसाइट को हम कंसिडर करते हैं फीमेल और माइक्रोगेमिटोसाइट को हम कंसिडर करते हैं मेल, और मच्छरनी आई और इन दोनों गैमेटोसाइट को इसने सक कर लिया, ठीक है। तो कितने फेज हैं, प्री एरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी, एरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी और आपका एक्सोएरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी, ठीक है। ये आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। थोड़ी हिच पिच मची है, पर जो मैंने कम से कम तीन चार बार आपको समझा दिया है तो अब आप साइकिल बना लोगे। एनसीईआरटी का भी डायग्राम मैं आपको क्लियर कर रही हूँ, ठीक है। अब आते हैं, ये तो हुई ह्यूमन की। ह्यूमन में कहीं भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दिखा कि आपको नहीं दिखा। यहाँ पर हमने सिर्फ देखा कि मेल और फीमेल को हम डेवलप कर रहे हैं, मेरी बात समझ रहे हो। इसमें हमने किया क्या, इसमें हमने कुछ नहीं किया, मेल और फीमेल को डेवलप करके दे दिया इसको। इवन इसका मेल और फीमेल का फर्दर डेवलपमेंट जो है वो और कहाँ होगा, अभी पूरा डेवलपमेंट नहीं हुआ है मेल और फीमेल का, वो कहाँ पर होगा, इस फीमेल मच्छरनी के गट पे। समझ में आई बात। अब मैडम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्यों नहीं हो सकता है ह्यूमन में, ये आपके मन में सवाल आना चाहिए, क्यों नहीं हो सकता है, हो, होता है। टेम्परेचर, ठीक है, याद रखिए कि इस प्लाज्मोडियम के माइक्रोगैमेट और मेगागैमेट के बीच में फर्टिलाइजेशन के लिए एक परफेक्ट टेम्परेचर चाहिए जो मच्छरनी के गट पे होता है, ह्यूमन बींग्स के पास नहीं होता। इसलिए ह्यूमन बींग्स के पास सिर्फ एसेक्सुअल फेज होता है, सेक्सुअल फेज मच्छर के गट पे होता है। क्लियर? तो ये सवाल भी आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए कि जो एसेक्सुअल फेज होता है वो ह्यूमन में ही क्यों होता है और सेक्सुअल फेज फिर सिर्फ मच्छर में क्यों होता है? Because of the temperature. Fertilization के लिए, आपके स्पोरोजोइट डेवलपमेंट के लिए जो टेम्परेचर चाहिए वो मच्छर के गट पे होता है, ह्यूमन बींग्स के पास नहीं होता, जिसकी वजह से मच्छर जो है वो इनका जो है आपको पता होना चाहिए कि प्राइमरी होस्ट है, ठीक है। क्लियर हो गई इतनी बात। अब आते हैं मॉस्किटो के। I am not very good at it making mosquito, पर मैं कोशिश करती हूँ, ठीक है। अब मॉस्किटो की गट पे सपोज दैट कि this is the gut of mosquito, ठीक है। मैं एक गट बनाने की कोशिश कर रही हूँ, ये तो कुछ और ही बन रहा है, पर मान लो कि ये क्या है, गट है, ठीक है, किसकी, मॉस्किटो की, मॉस्किटो की, ठीक है, डन। और ये है इसका सलाइवरी ग्लैंड, ठीक है, ठीक है। सपोज दैट कि ये तो चिड़िया <laughs> जैसा बना है, ठीक है, ये तो इसका मान लो सलाइवरी ग्लैंड है, ठीक है, ये तो चिड़िया जैसा बना है, पर मान लो कि मच्छर ही है यार, ठीक है, क्योंकि मैं मच्छर बना नहीं पा रही हूँ, ओके। तो ये है इसका सलाइवरी ग्लैंड, ठीक है, मैं जानवर बनाने में बड़ी ही कमजोर हूँ, ठीक है, सलाइवरी ग्लैंड। अब समझना, इसने सक किया है आपका ब्लड, ठीक है, तो अब क्या क्या होगा बोलो, इसके पास ये है माइक मेगागेमीट मान लेते हैं, ये मेगा गैमीटोसाइट है, गैमीटोसाइट, ठीक है, और ये हम मान लेते हैं कि ये है माइक्रोगैमीटोसाइट, माइक्रोगैमीटोसाइट, साइट क्लियर। अब इनमें क्या होता है मैं आपको बता देती हूँ, हालांकि इसकी जरूरत नहीं है। इसमें ये मेगागैमेटोसाइट डेवलप होगा और माइक्रोगैमेटोसाइट में कुछ ऐसे ऊकाइनाइट मतलब कुछ फ्लैजिलेशन टाइप का होगा, खैर वो पढ़ना नहीं है आपको। मेगागैमेटोसाइट बड़ा होगा, इसमें कोन ऑफ रिसेप्शन बनेगा और इन दोनों के बीच में होगा फर्टिलाइजेशन। ठीक है, मैं सीधे आ जाती हूँ फर्टिलाइजेशन। ठीक है, इन दोनों के बीच में जब फर्टिलाइजेशन होगा तो क्या बनेगा बच्चों जी, जाइगोट। क्या बनेगा, जाइगोट बनेगा। डन। और इस जाइगोट में क्या होगा बच्चों जी, माइटोसिस। ठीक है, क्या होगा, माइटोसिस। और माइटोसिस से फिर हमको क्या मिलेंगे, numerous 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 sporozoite, sporozoite. ठीक है, स्पोरोजोइट मिल गए। ठीक है, अब यहां पर एक ह्यूमन फिर से बना लो, ह्यूमन। ठीक है, और ये जब मच्छरनी इसको काटेगी तो ये स्पोरोजोइट फिर से, स्पोरोजोइट यहां से काटने के दौरान यहां पहुंच गए। क्लियर हुई बात? ठीक है, समझ आ गई। तो सेक्सुअल फेज हमेशा कहाँ होता है, सेक्सुअल फेज कहाँ होता है? अभी मैं आपको इसका डायग्राम भी दिखाती हूँ, किसी को मेरी प्यारी हैंडराइटिंग नहीं समझ में आ रही होगी तो उसके लिए मैं डायग्राम भी लेके आई हूँ। ठीक है, ये कौन सा है, सेक्सुअल फेज है। क्लियर है, समझ आ गई बात, इसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं। ठीक है, आइए अब हम लोग थ्योरी कर लेते हैं और फिर डायग्राम पे बार बार आएंगे। ठीक, चलिए लाइफ साइकिल, ये आपके एनसीईआरटी का डायग्राम है, पर मैं इसको आपको बिल्कुल आखिरी में लूंगी। ठीक है, ऊकाइनाइट, देखिए जब आपका जाइगोट, ऊकाइनाइट के बारे में पूछा जा सकता है, जब आपका जाइगोट बड़ा हो जाता है, भाई उसमें भी माइटोसिस होगा तभी तो आपका वो बनेंगे, क्या नाम है, स्पोरोजोइट। तो जब आपका जाइगोट लंबा होता है for the division, this is called as ookinete. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। देखिए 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 शाइजोगोनी। चलिए शुरू करते हैं, यहाँ से कहानी शुरू करते हैं। क्या थ्योरी बोलती है, schizogony, each sporozoite grow in the liver. ठीक है, शाइजोगोनी समझ गए ना आप, शाइजोगोनी कुछ नहीं है, multiple fission in the schizont, it is called as schizogony. ठीक है, मच्छर ने सक कर लिया, पहला पॉइंट ही यही बोलता है। चलिए देखिए life cycle, when the infected anopheles मच्छर बाइट, ठीक है, व्हेन द इन्फेक्टेड एनाफ्लीज मच्छर बाइट, यहाँ पर देखो छोटे छोटे से नन्हे मुन्ने से, एनसीईआरटी खोल लो अपनी, एनसीईआरटी पे देखोगे लंबे लंबे प्यारे प्यारे मरून मरून कलर के सेल्स जो है उसके अंदर इंजेक्ट हो रहे हैं। ठीक है, so when an infected female anopheles bite, it inject the malaria parasite into the human blood. ठीक है, पहुंच गया है। और इन्फेक्टेड जो फॉर्म होता है, आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि बताइए कि infected form of malarial parasite क्या है, तो it is the sporozoite. Please always remember this मेरे प्यारे बच्चों, स्पोरोजोइट। ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकता है आपको कि बताइए कि जब मच्छर ह्यूमन बीइंग को काटता है तो कौन सा उसका इन्फेक्टेड जो है वो होता है, फॉर्म होता है। तो sporozoite is the infected form of the malaria parasite जो मच्छर नहीं ह्यूमन बीइंग को देती है। क्लियर हो गई बच्चों जी इतनी बात? आ जाओ आ जाओ आ जाओ मेरे साथ, करेंगे एक नई बात, malaria समझ में आ जाएगा आज, कोई नहीं बिगाड़ पाएगा तुम्हारी बात, आओ मेरे साथ।
So each sporozoite grows the, अब कहाँ हुआ काटा, ब्लड से होते हुए कहाँ पहुँच गया बेटा जी, लीवर में पहुँच गया। लीवर में क्या हो गया, वो थोड़ा डेवलप हुआ, डेवलप हुआ तो वो क्या हो गया, मोटा मोटा हो गया, गोला गोला हो गया, लड्डू बन गया। इसे क्या कहते हैं बेटा जी, आपका शाइजोंट, ठीक है। और ये क्या होगा, मल्टीपल फिजन। यहाँ पे डिवीजन का नाम आपको पता होना चाहिए, कौन सा डिवीजन है शाइजोंट में, मल्टीपल फिजन होगा और करीब 1000 क्या बनाएगा, मीरोजोइट। इसको हम क्या कहते हैं, schizogony. Division in the schizont और multiple fission in the schizont, it is called called as schizogony, ठीक है। और क्या बनाएगा बेटा जी, 1000 करीब मीरोजोइट बनाएगा। तो लुक एट दिस, ठीक है। मॉस्किटो कहाँ गया, मॉस्किटो ने बाइट किया, मॉस्किटो बाइट किया, ठीक है। स्पोरोजोइट कहाँ पहुँच गए, लिवर सेल में पहुँच गए, ठीक है। लिवर सेल में क्या बना, देखो शाइजोंट बन रहा है यहाँ पे, this is schizont, okay. Schizont मोटा मोटा हो गया, ठीक है। शाइजोंट बना, शाइजोंट में मल्टीपल फिजन हुआ, मीरोजोइट बना, आपका आरबीसी का सेल, लिवर का सेल फट गया, जो आपके मीरोजोइट है वो बाहर आ गए। क्लियर, यही बोल रहा है इसमें। एंड मल्टीपल फिजन को ही हम क्या कहते हैं, शाइजोगोनी, ठीक है। ये आपको कई बार अभी हम डिस्कस कर चुके। So multiple fission in the schizont is called as schizogony. मैं एक ही चीज को इतने बार इसलिए बोल रही हूँ ताकि रट लो, रट लो, एकदम रट लो। malaria पैरासाइट आपको देखने की जरूरत नहीं कि मैडम ने क्या बनाया, मैडम की आवाज याद होनी चाहिए मेरे प्यारे बच्चों। एग्जाम देने जाओ तो शाइजोगोनी, शाइजोगोनी क्या है, schizogony, multiple fission in the schizont is called as schizogony बच्चों, ठीक है। शाइजोंट रप्चर, ठीक है, क्या होगा, क्या होगा, ठीक है, schizont rupture and merozoites are liberated, ठीक है। आपका जो आरबीसी, मीरोजोइट आरबीसी का हिपैटोसाइट है वो, अब उस जो जिस सेल के अंदर वो मोटा मोटा स्ट्रक्चर बना उसी को हम शाइजोंट कह देते हैं, लिबरेट, लिबरेट हो गया और जो है ये कहाँ आ गया, आपके ब्लड में आ गया, ठीक है, ब्लड में आया। इस फेज को हम प्री इरिथ्रोसाइटिक साइकिल कहते हैं। क्यों इसे हम प्री इरिथ्रोसाइटिक, दिस फेज, यहाँ तक की फेज को हम प्री इरिथ्रो बना लो इसके साथ अगर आपको ये पसंद आ रहा है तो, इसे हम कहते हैं प्री इरिथ्रोसाइटिक साइकिल, क्योंकि इसमें आरबीसी इन्वॉल्व नहीं है, एरिथ्रोसाइट के पहले का साइकिल। क्लियर, क्लियर हो गया। नेक्स्ट देखो, उसके बाद यही कहानी मीरोजोइट सेम नए हेपेटोसाइट को जो है इन्फेक्ट करेगा, ठीक है, और हो सकता है या तो वो ब्लड स्ट्रीम में आ जाए। क्लियर हो गया बच्चों जी। आइए अब उसके बाद मीरोजाइट या तो हिपेटोसाइट को इन्फेक्ट कर, इन्फेक्ट करेगा या तो ये आरबीसी पे आएगा। जैसे ही आरबीसी मीरोजोइट जैसे ही आरबीसी पे इन्फेक्ट किए, नंबर वन, जैसे ही आरबीसी पे इन्फेक्ट किया ये अंदर घुस गया, तो इसने क्या किया कि एक मीरोजोइट जो अंदर घुसा आरबीसी के अंदर, इसके इसने अपने अंदर चेंज किया। क्यों चेंज किया था ये भी बताया था मैंने आपको, होस्ट इम्यूनिटी से बचने के लिए, कहीं मुझे कोई पहचान न ले और दचड़ ना दे, मार ना दे, इसलिए मैं अपना शेप ही चेंज कर लूँगा। इसीलिए प्लाज्मोडियम के लिए वैक्सीन नहीं बना पाते आप। तो इसने क्या किया, न्यूक्लियस को किनारे धकेल दिया और एक वैक्यूल बना लिया। This stage is called as ring stage, और ये रिंग जो है ये और बड़ी हुई which is called as trophozoite, ठीक है। कलेक्टिवली रिंग, ट्रोफोजोइट, रिंग सब एक ही है, तो आपको बहुत डिफरेंशिएट करने की जरूरत नहीं है। पहले छोटा वैक्यूल बना तो रिंग जैसा दिखने लगा, this is ring stage. Ring stage और डेवलप हुई, दिस इज ट्रोफोजोइट।
अब ये ट्रोफोजोइट में भी क्या होगी, शाइजॉन्ट। शाइजॉन्ट मतलब मोटा मोटा हुआ, और इसमें क्या होगा बच्चों, मल्टीपल फिजन होगा। मल्टीपल फिजन से क्या बनेंगे, फिर से मीरोजोइट बनेंगे। अब मीरोजोइट क्या होगा, मीरोजोइट लोड बढ़ता जाएगा आरबीसी पे, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, और आरबीसी बूम, ठीक है, आरबीसी क्या हो जाएगी, फट जाएगी। अब, अब आपकी जो आरबीसी है वो बाहर निकली, ब्लड सर्कुलेशन में आई, या तो वो प्लाज्मा में ट्रैवल करेगी और जो है नए आरबीसी को इन्फेक्ट करेगी, ठीक है, या तो, या तो, या तो, और साथ ही साथ यहां पर और क्या रिलीज होता है आरबीसी के फटने से, हीमोजोइन, जिससे बुखार आती है। अब ये जो मीरोजोइट रिलीज हुए हैं इसमें होगा, होगा कुछ डेवलपमेंट। एक को हम कंसिडर करेंगे मेल और एक को हम कंसिडर करेंगे फीमेल। तो ये फीमेल है और ये मेल है। फीमेल को हम कहते हैं मेगागैमेटोसाइट, मेल को कहते हैं माइक्रोगैमेटोसाइट। अब क्या होगा, इन दोनों फॉर्म्स, अभी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ नहीं, हम सिर्फ तैयारी करके दे रहे हैं, मेल फीमेल बना दिए। इवन मेल और फीमेल में फर्दर डेवलपमेंट भी किसके अंदर होगा, मच्छरनी के अंदर होगा, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, देखो मच्छरनी ने चूस लिया, गैमीट को उसने डेवलप किया। लुक एट दिस, देखो ये मेल होता है, ठीक है, ये मेल होता है, उसमें एक्सफ्लैजिलेशन होता है, फ्लैजिला जैसे कुछ चीजें निकलती हैं, और फीमेल जो होती है अपनी मुंडी पर एक कोन बना लेती है। तो ये चेंज होते हैं, वो चेंज किसके अंदर है, मच्छरनी के अंदर। हम नहीं कर सकते, हम तो सिर्फ मेगा गैमेटोसाइट और माइक्रो गैमेटोसाइट बना के दे देना है अपने को, बाकी जो चेंजेस होंगे वो सब किसके अंदर होंगे, इसके गट के अंदर। फर्टिलाइजेशन हुआ, जाइगोट बना, जाइगोट क्या हुआ, इलोंगेट हुआ, उसमें क्या होगा, माइटोसिस होगा, ठीक है। ये जब इलोंगेट होता है इसको कहते हैं ऊकाइनाइट। ऊकाइनाइट ये आपसे पूछा जा सकता है, what is ookinete. Zygote जो लंबा होता है for the mitosis, this is called as ookinete. और फिर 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 और फिर ये जो है इसमें बार बार माइटोसिस होगा और ये बनाएगा स्पोरोजोइट। बाकी ये सब ऊसिस्ट वगैरह जानने की जरूरत आपको नहीं है। और फिर इसे मच्छरनी जो है अपने लार्वा, अ, सलाइवा से दूसरे ह्यूमन बीइंग को इन्फेक्ट कर देगी। क्लियर है, समझ में आ गई बात? अच्छा, बेसिकली ऊकाइनाइट क्या करता है, एक सिस्ट बना लेता है, ठीक है, और इस सिस्ट के अंदर जिसे हम ऊसिस्ट कहते हैं, एक प्रोटेक्टिव वॉल बना लेता है। मेरी बात समझ रहे हो? <clears throat> अब ऐसा क्यों होता है वो मैं आपको बता देती हूँ। ऊकाइनाइट क्या है ये समझ में आया? जाइगोट, जाइगोट जो बना है जब वो लंबू हो जाता है, ठीक है, जब वो लंबू हो जाता है, अमिताभ बच्चन हो जाता है, तो इसको हम कहते हैं ऊकाइनाइट। ऊकाइनाइट जो है, अब भैया डाइजेस्टिव ट्रैक में मच्छर नहीं के हो, डाइजेस्टिव जूस तुमको मार नहीं देंगे, तो तुम अपने ऊपर एक प्रोटेक्टिव कवरिंग बना लेते हो जिसे कहते हैं ऊसिस्ट, और अंदर ही अंदर अंदर ही अंदर माइटोसिस करते रहते हो, करते रहते हो, करते रहते हो। जब बहुत सारे स्पोरोजोइट उस ऊसिस्ट के अंदर बन जाते हैं तो ऊसिस्ट बस्ट हो जाता है। अब ये बातें आपको बता दूं मैं कि कई बार मच्छरनी, कई बार मच्छरनी किसी इन्फेक्टेड ब्लड को सक नहीं करती है, फिर भी वो malaria फैला सकती है। अगर उसके अंदर ये सिस्ट, क्योंकि सिस्ट को तो कोई मार नहीं सकता, उसके अंदर स्पोरोजोइट पड़े हुए हैं, फेवरेबल कंडीशन आने पर ये सिस्ट मान लो अंदर ही अंदर माइटोसिस करना शुरू हुआ, सिस्ट बस्ट हो गया, तो उसने किसी इन्फेक्टेड पर्सन को चूसा भी नहीं होगा ना, तो भी वो इन्फेक्ट कर सकती है अगर उसके पास ये सिस्ट होगा उसकी गट पे। तो क्लियर हो गई इतनी बात। So what is the ookinete? It is nothing, it is the elongated form of zygote. They will make the cyst inside around it, it is called as oocyst. अंदर होगा mitosis, so that they can make the sporozoite. Cyst पे जो है प्रेशर बढ़ेगा, सिस्ट बस्ट हो जाएगा, स्पोरोजोइट जो है सलाइवा में आ जाएगा, सलाइवा से दूसरे ह्यूमन बीइंग में चला जाएगा। ये आप कितना मजेदार चीज है यार, कितनी इंटरेस्टिंग चीज है, इजंट it? ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं, प्री पेटेंट पीरियड देखते हैं। क्या है pre patent period? It is a duration between the initial sporozoite infection and the first appearance of the parasite in the first appearance of parasite in the blood. तो प्री पेटेंट पीरियड क्या होता है कि जिस दिन स्पोरोजोइट आपके अंदर आया था और फिर किस दिन वो ब्लड में पूरा एक्सपोज निकल गया, it is called as pre patent period, आठ दिन, ठीक है। मतलब मैं आपको बताऊं कि सीधी सीधी बात है, जिस दिन इन्फेक्शन घुसा और उसके बाद कब वो आपके उसमें आया, ठीक है, the duration between the initial sporozoite infection the first appearance of malaria symptom, तो ये सबका अलग अलग होता है। जैसे वाई वाइवैक्स का होता है चौदह दिन, मतलब मैं आपको बताऊं कि इस पूरी कहानी में जैसे मैंने आपको ये साइकिल बताया, तो आरबीसी से ध्यान समझना, आपका लीवर से यहां तक आरबीसी तक आने में, ठीक है, ओके, यहां तक आने में आठ दिन लगते हैं, ठीक है, और पहला सिम्टम आने पर अलग अलग malaria में अलग अलग समय लगता है। क्लियर हो गई बात? तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, प्री पेटेंट पीरियड, हालांकि आपको याद नहीं करना ये, the duration between the initial sporozoite infection and the first appearance of the parasite in the blood. मतलब जब हम बोलते हैं कि चलो आपका malaria टेस्ट कराते हैं, एक चीज बताती हूँ आपको मैं, जब तक malaria इस फेज में, malaria जब लीवर की सेल को इन्फेक्ट कर रहा है तब मतलब करीब आठ दिन तक, आठ सात आठ दिन तक तो वो बेटा जी लीवर को ही खाते रहते हैं, हम पार्टी करेंगे, हम पूरी लीवर के सेल को इन्फेक्ट कर डालेंगे, तो आठ चार पांच सात दिन तक तो वो लीवर की सेल को इन्फेक्ट करता रहता है। अब आपको अभी तक तो कुछ कहानी समझ में नहीं आ रही क्या हुआ, पर भैया हल्की हल्की बुखार रहती, कुछ अजीब सा वो, ये ऑब्वियसली कोई पैथोजन जो है अगर आपके लीवर सेल को इन्फेक्ट करेगा तो बॉडी में कुछ चेंज तो आएंगे ही। तो डॉक्टर ने बोला चलो एक बार malaria टेस्ट करा लो तुम। भैया malaria टेस्ट कराया तो उसको malaria पॉजिटिव नहीं आया, क्योंकि अभी जो आपका स्पोरोजोइट है वो लीवर के अंदर है। पर जिस दिन जिस दिन लीवर की सेल फटी और ये स्पोरोजोइट ब्लड में आया, कहाँ आया? ब्लड में आया, कहाँ आया बच्चों जी? ब्लड में आया। उस दिन जब आप टेस्ट कराओगे तो टेस्ट पॉजिटिव आएगा। This is called as pre patent period. Now what is incubation period? जिस दिन आपकी आरबीसी फटी और आपके मी, जो आपका जो मीरोजोइट थे वो आपके प्लाज्मा से पूरी बॉडी में फैले और हीमोजोइन रिलीज हुआ तो आपको बुखार आया। This is called as incubation period. Clear हो गया? प्री पेटेंट और इंक्यूबेशन में क्या अंतर है? जिस दिन स्पोरोजोइट घुसा और आपने सबसे पहले ब्लड में देखा इन्फेक्शन को, कब देखोगे? जब आपकी आरबीसी हिपैटोसाइट फटेंगी और आपका जो जो मीरोजोइट है वो आपके आरबीसी के पास आएगा, ठीक है, तो उस दिन आप इन्फेक्शन देख सकते हो। अब सिम्टम कब देखोगे? जब ये आरबीसी के अंदर इन्फेक्शन हुआ और आरबीसी फटेंगी, हिपैटोसाइट फटेंगी तो प्री पेटेंट पीरियड, आरबीसी फटेंगी तो इट इज इंक्यूबेशन पीरियड, ठीक है। तो पहला सिम्टम आपको हिपैटोसाइट के फटने की वजह से नहीं मिलता, वो आरबीसी के फटने की वजह से मिलता है, क्योंकि इसके अंदर हीमोजोइन बन जाते हैं। इवन जो मेल फीमेल गैमीट है ना, इनके अंदर भी हीमोजोइन होता है, ठीक है। चलिए, तो प्री पेटेंट पीरियड जो है आठ दिन लगते हैं वाइवेक्स को जो है पहला से जो है ब्लड में डिटेक्ट करने के लिए, ठीक है। इंक्यूबेशन पीरियड समझे कि जिस दिन स्पोरोजोइट आपके अंदर घुसा और पहला सिम्टम आया, तो जैसे आपने देखा कि आठ दिन लगते हैं ब्लड में डिटेक्ट करने के लिए, तो वाइवेक्स को चौदह दिन लगते हैं पहला सिम्टम देने के लिए, ठीक है। मलेराई को लगते हैं तीस दिन, ओवेल को लगते हैं चौदह दिन और बारह दिन लगते हैं फल्सीफेरम को। मतलब अलग अलग malaria के अलग अलग इंक्यूबेशन पीरियड हैं, कुछ चौदह दिन में अपना पहला सिम्टम देते हैं, कुछ बारह दिन में, कुछ तीस दिन में, ठीक है। क्लियर हो गई बात आपको? नेक्स्ट, अब देखते हैं एरिथ्रोसाइटिक शाइजोगोनी, सेम आरबीसी के अंदर की कहानी है ये। Inside the erythrocyte another multiplication phase of schizogony follows. RBC के अंदर जो शाइजोगोनी हो रही है उसको एरिथ्रोसाइटिक शाइजोगोनी कहते हैं। रेड ब्लड सेल के अंदर जब मीरोजोइट घुसते हैं, ठीक है, तो एक वैक्यूल अपीयर होता है जिसकी वजह से अपीयर इन द मीरोजोइट, और वो न्यूक्लियस को एक साइड कर देता है, इसे कहते हैं रिंग शेप ट्रोफोजोइट। ये बताया मैंने आपको, शेप चेंज करता है ताकि इम्यूनिटी से बच सके। लुक एट दिस, यहाँ पर रिंग शेप दिख रहा है क्या? ये रिंग शेप दिख रहा है आपको, ठीक है। फिर इसको क्या कहते हैं आपका, देखो ये रिंग शेप दिखा, फिर ये शाइजोंट दिखा, लेट ट्रोफोजोइट को हम शाइजोंट कह सकते हैं, ठीक है। फिर इसमें मल्टीपल फिजन हुआ, फिर ये फट गई, या तो ये नई आरबीसी को इन्फेक्ट करेंगे या तो ये जो है तो मेल फीमेल डेवलप करेंगे। ओके, नाउ ध्यान से देखिए, trophozoite grows further and at the expense of corpuscles to become somewhat rounded and amoeboid and full grown trophozoite is called as schizont. ये मैंने बोला कि पहले ट्रोफोजोइट रिंग शेप का होता है, बाद में थोड़ा सा अमीबॉइड टाइप का हो जाता है। लुक एट दिस, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, शाइजोंट। क्या कहते हैं इसको हम, शाइजोंट। ये मैंने आपको बताया था। अब इसी के अंदर क्या होता है, मल्टीपल फिजन, यही बताया मैंने आपको, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होगा बच्चों जी, मल्टीपल फिजन। पर साथ ही साथ जब शाइजोंट बन रहा है तो बहुत सारा डैमेज हो रहा है हीमोग्लोबिन का, समझ रहे हो ना बात, बहुत सारा क्या हो रहा है बच्चों जी, डैमेज हो रहा है। और जब हीमोजोइन का बहुत ज्यादा डैमेज हो जाता है, बहुत ज्यादा, ठीक है, हीमोग्लोबिन का, तो क्या बनता है, हीमोजोइन, ठीक है, समझ में आई बात। तो एक येलोइश ब्राउनिश पिगमेंट बनता है हीमोजोइन। हीमोजोइन हर स्पीशीज के लिए हीमोजोइन का कलर अलग अलग है, ठीक है। जैसे फल्सीफेरम के लिए एकदम ब्लैक होता है, तो ब्लैक कलर का अगर आपको दिख रहा है, देखो देखो हीमोजोइन दिख रहा है, ये एक मोनो आपकी जो है मोनोसाइट है, डब्ल्यूबीसी है जिसके अंदर हीमोजोइन घुसा हुआ है, ठीक है। तो ये बड़ा ही खतरनाक होता है, जिससे आपका पहला सिम्टम अपीयर होता है, बुखार आती है इससे। Schizont undergoes the repeated division, कौन सा डिवीजन, मल्टीपल फिजन, और ये अंदर ही अंदर अपने आरबीसी के अंदर मीरोजोइट बनाता है, ठीक है। इसे हम एरिथ्रोसाइटिक शाइजोगोनी कहते हैं, क्योंकि ये पूरी कहानी एरिथ्रोसाइट के अंदर हो रही, पूरे नोट्स भी दे रही हूं मैं आपको, ठीक है। मीरोजोइट बस्ट, मीरोजोइट क्या होगी, फट जाएगी, और आपका मैंने आपको बताया मीरोजोइट फटी, और जैसे ही मीरोजोइट फटेगी, मीरोजोइट फटी मतलब आरबीसी फटी यार, उसको मीरोजोइट कह रहे थे, पर वो है आरबीसी जिसके अंदर क्या बन रहे हैं, छोटे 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 प्लाज्मोडियम के मीरोजोइट। फटा वो मीरोजोइट बाहर आ गए वो, और साथ ही में क्या आया, हीमोजोइन भी बाहर आया, जिससे पहला सिम्टम आया, ठीक है। और, और ये मीरोजोइट प्लाज्मा में आए और पूरे प्लाज्मा से ये नई आरबीसी को इन्फेक्ट करना शुरू किए। अब कुछ मीरोजोइट जो होते हैं वो थिक स्पिंडल में होते हैं, नए एरिथ्रोसाइट को इन्फेक्ट करते हैं, और repeat the cycle of erythrocytic schizogony once every 48 hours. ये कहानी हर 48 घंटे में रिपीट होती है, इसलिए बुखार जो है वो रुक रुक के आता है किसी किसी malaria में, ठीक है। कंटिन्यूसली इन्फेक्ट करते रहेंगे तो कंटिन्यूसली बुखार चढ़ा रहेगा, जैसे फल्सीफेरम में, ठीक है, इवन दिमाग में चढ़ जाएगा बुखार। पर ये कहानी जैसे मान लो दूसरी आरबीसी को इन्फेक्ट कर दिया तो फिर कितना समय लगेगा, 24 से 48 घंटे, तो आपको बुखार जो है दूसरे दिन आएगा, या 12 घंटे ये साइकिल रिपीट करने में टाइम लगा। मतलब मीरोजोइट निकला, एक आरबीसी को इन्फेक्ट किया, फिर बहुत सारी आरबीसी को इन्फेक्ट किया, इस पूरी कहानी में 12 घंटे लग गए, तो आपको बुखार कब आएगा, 12 घंटे, क्योंकि 12 घंटे के बाद फिर वो आरबीसी फटेंगे, हीमोजोइन रिलीज होगा और आपको बुखार आएगा, ठीक है। तो रुक रुक के आता है, जब तक एरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी पूरी नहीं होगी हीमोजोइन निकलेगा नहीं, आपको बुखार नहीं आएगा, ठीक है।
Along with the merozoite toxins are liberated into the blood. Toxin कौन सा है? हीमोजोइन। और फिर ये पूरे बॉडी पार्ट में जाता है, आपकी स्किन में, लीवर में, स्किन, ठीक है। और एक बात और बता देती हूँ कि <clears throat> आपने, आप देख रहे हो कि इरिथ्रोसाइटिक शाइजोगोनी के समय बहुत सारे आरबीसीज बहुत फट रहे, फट रहे, फट रहे, फट रहे। कभी आपने किसी पेशेंट को देखा है malaria के? आपको पता है किसी को malaria होता है, जैसे मेरी मदर को कई बार malaria हो चुका है क्योंकि वो सिस्ट दे देती है मच्छरनी, सिस्ट देगी तो भैया लाइफ साइकिल जो है कहानी वो होगी, सिस्ट फटेगा बॉडी के अंदर, साइजोगोनी होगी, तो उनको बहुत बार malaria है। उनको जो मच्छरनी होती है उसने स्पोरोजोइट नहीं दिए, उनको सिस्ट दे दिया है। तो सिस्ट क्या होता है, बार बार फटता है, स्पोरोजोइट उनकी बॉडी में रिलीज हो जाते हैं, ठीक है, तो उनको बार बार malaria होता है। खैर एक और चीज बता दूं मैं आपको, जो भी मलेरियल पेशेंट होता है ना उसको बोलते हैं कि तुम रसगुल्ला खाना दवाई के साथ। अब क्यों खाना है रसगुल्ला, आइए वो भी जान लेते हैं। तो रसगुल्ले की कहानी कुछ ऐसी है कि जब इरिथ्रोसाइटिक साइकिल होगा और बार बार आरबीसी फटेंगी और मीरोजोइट बाहर आएगा तो आपको पता ही है कि आरबीसी फट रही है, हीमोग्लोबिन वैसे भी हीमोजोइन बन रहा है तो टॉक्सिन अलग रिलीज हो रहा है, तो हो सकता है एनीमिया हो जाता है। और क्योंकि आपको पता है कि आरबीसी जब फटती है तो ग्लूकोज डेफिशिएंसी होती है, तो आदमी को जो है कोमा में जा सकता है। इसलिए जब भी लोग कहते हैं कि जब आपको malaria का दवाई लेना है तो आपको ये करना है कि भैया सीधी बात ये है कि हम दवाई करती क्या, उन आरबीसीज को ही मार देती है जिसके अंदर इन्फेक्शन घुसा हुआ है। तो आरबीसी मरेंगी तो बेटा जी क्या होगा बोलो, तो आपका ग्लूकोज डाउन होगा। तो आपको करना क्या है, आपको कुछ नहीं करना है, रसगुल्ले खाने, मीठा खाना है दवाई के साथ, ठीक है। तो टॉक्सिन, हाँ कहाँ पे था अपन, तो टॉक्सिन कॉजिंग हाई टेम्परेचर, हर 48 घंटे के बाद आपका टॉक्सिन जो है वो निकलता है, क्योंकि इरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी हो रही है, फट रहा है आरबीसी वगैरह, तो अब मीरोजोइट रिलीज हो रहे हैं, मीरोजोइट के साथ हीमोजोइन रिलीज होता है, जिसकी वजह से बुखार देके, ठंड देके बुखार आता है, ठीक है। सेक्सुअल साइकिल देखते हैं। अब आई मच्छरनी की बात। After several generation of schizogony, बहुत जनरेशन ऑफ साइजोगोनी के बाद, ठीक है, होने के बाद आपका क्या होता है कि जो आपकी जो मीरोजोइट रिलीज हुए वो लार्ज होते हैं। उसके बाद ये क्या बनाते हैं, अच्छा ऐसा नहीं है जब लार्ज होंगे तो इनके अंदर भी हीमोजोइन बनेगा। These merozoite form two types of cell, जिनको हम गैमेटोसाइट कहते हैं। छोटू वाले को माइक्रोगैमेटोसाइट, बड़ी वाली को मेगागैमेटोसाइट, ठीक है। इनके पास भी बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ हीमोजोइन होता है, ठीक है। नाउ गैमेटोसाइट जो है ये किस कौन सक कर लेता है बच्चों जी, ये सक कर लेती है मच्छरनी, कर लिया उसने मच्छरनी ने सक। उसके बाद ये मच्छरनी के कहाँ पे पहुँचते हैं बच्चों जी, ये पहुँचे स्टमक में। फिर इनके बीच में क्या हुआ बच्चों जी, ठीक है, अब ये माइक्रोगैमेटोसाइट ग्रो हुआ, बड़ा हुआ, फ्लैजिला बनाया, देखो माइक्रोगैमेटोसाइट ये माइक्रो है, ठीक है, ओके, और ये मेगा है, दोनों डेवलप हुए, मेल और फीमेल बनाए, ठीक है। तो basically gametocyte will develop into the gamete, ठीक है। तो माइक्रोगैमेटोसाइट माइक्रोगैमीट बनाया, फ्लैजिला निकल गए उसमें, और मेगागैमेटोसाइट ने मेगागैमीट बनाया। उनके बीच में क्या हुआ, बस एक फीमेल तैयार हो गई, ओ हो हो कौन बना लिया, आओ फर्टिलाइज कर लो, और दोनों ने फर्टिलाइज कर लिया। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बना, जाइगोट बना, ठीक है। अब इस जाइगोट में क्या बनेगी, सिस्ट बनेगी, ठीक है। क्या बनेगी बच्चों जी, सिस्ट बनेगी। जाइगोट पहले इलोंगेट होगा, इलोंगेट होगा तो इसको क्या कहते हैं, ऊकाइनाइट। ऊकाइनाइट के ऊपर क्या बनेगा, सिस्ट बनेगा, it is called as oocyst. इसके अंदर अंदर कौन सा डिवीजन होगा, माइटोसिस। माइटोसिस होगा तो क्या बनेंगे, स्पोरोजोइट। सिस्ट फटेगी, स्पोरोजोइट उसके पूरे सलाइवरी ग्लैंड वगैरह में, पूरे मुँह में आ जाएँगे।
अब क्या होगा, ठीक है, blood and release the sporozoan. अब वो सक करेगी किसी पर्सन को और अपने स्पोरोजोन जो है वो पर्सन को दे देगी। तो इस तरीके से आपको malaria होता है। Then what is ookinete? Zygote का इलोंगेटेड फॉर्म ऊकाइनाइट कहलाता है। बस, तो इतने सारे मैंने लाइफ साइकिल लगाए आपको, पर इसका कोई वो नहीं है, ठीक है। चलिए स्पीशीज ऑफ प्लाज्मोडियम देख लेते हैं क्या है। प्लाज्मोडियम की पहली स्पीशीज प्लाज्मोडियम ओवेल, ये इंडियंस को ज्यादा नहीं होती, ज्यादातर किसको होती है? आपके West Africa and South America को। इसका इंक्यूबेशन पीरियड 14 दिन के बाद इसका सिम्टम आपको देखने के लिए मिलता है। ये है इनके वो पैथोजेनिक, पैथो देखो इसके अंदर डॉट डॉट दिख रहा है, it is haemozoin. Okay, now plasmodium vivax, ये इंडियंस को सबसे ज्यादा कॉमन होता है, ठीक है। ये इसे हम टर्शियन malaria कहते हैं। फीवर हमेशा 48 घंटे के बाद आता है क्योंकि नए मीरोजॉइड बन रहे हैं, आरबीसी फट के नए मीरोजॉइड बाहर रिलीज हो रहे हैं। इसका भी इंक्यूबेशन 14 दिन होता है। Haemozoin granules are light brown, इनके हीमोजोइन कैसे होते हैं? लाइट ब्राउन कलर के होते हैं। अब मैं यहाँ देख रही हूँ कि दिख क्यों नहीं रहा है, नहीं दिख रहा है, इसमें है नहीं शायद, ठीक है। ओह ओके, ये है हीमोजोइन, ये है हीमोजोइन, ठीक है, ये हीमोजोइन है, ये लाइट ब्राउन कलर के, ठीक। नाउ plasmodium malaria, इसे हम कॉटन malaria कहते हैं। इसमें 72 घंटे के बाद आता है और ये भी इंडियंस को ज्यादा नहीं होता। 27 से 30 दिन के बाद इसका पहला सिम्टम आपको देखने मिलेगा। ये हीमोजोइन दिख रहा है, ठीक है। Now falciparum, it is the dangerous type of malaria बच्चों, बहुत डेंजरस टाइप की malaria है, सबसे खतरनाक, इसमें मृत्यु हो जाती है, ठीक है। plasmodium falciparum बहुत कॉमन होती है ट्रॉपिक्स में, ठीक है, ट्रॉपिक एरिया में, और इसे हम मेलिग्नेंट सेरिब्रल malaria कहते हैं, ठीक है। ये मूव करती है आपके ब्लड से आपके ब्रेन की ओर, ठीक है। So it is called as malignant cerebral malaria. अगर इसको हम ट्रीट ना करें, ठीक है, इसके लिए क्विनॉन टैबलेट्स ना दें, क्विनॉन लरियागो इंजेक्शन होते हैं malaria के लिए, वो नहीं लगाएं तो आदमी की मृत्यु हो जाती है। इंक्यूबेशन पीरियड सबसे कम इसी का 12 दिन के बाद पहला सिम्टम आपको दिखेगा। इसका जो हीमोजोइन ग्रेन्यूल होता है वो कैसा होता है, थोड़ा सा वो होता है डार्क कलर का, ओके। मोस्ट डेंजरस टाइप होती है, इसमें कंटिन्यूसली फीवर चढ़ा हुआ रहता है, ओके, और इसमें जो फीवर होता है वो रुक रुक के नहीं आता, कंटिन्यूसली चढ़ा होता है, कोई रिलैप्स नहीं होता। तो वाइवैक्स को हम रिलैप्स फीवर कहते हैं और इसको हम कहते हैं मेलिग्नेंट सेरिब्रल malaria. तो जिस malaria को तुम ले रहा है हल्के में, वो हल्का चीज नहीं है बेटा, कौन से प्रकार की malaria है ये भी बहुत डिपेंड करता है कि वाइवैक्स है, फैल्सीफेरम है, क्या है, देखो जाके टेस्ट कराओ। और कंटिन्यूसली अगर आपको सर दुख रहा है तब तो डेफिनेटली आपको फैल्सीफेरम हो गया है, ठीक है। चलिए, इसमें क्या होता है, रिंग शेप का ट्रोफोजोइट होता है, okay, and often 1 in 2 erythrocyte it has dark brown haemozoin granules, ठीक है, बहुत डार्क होता है। प्लाज्मोडियम जो फैल्सीफेरम होता है इसे हम ब्लैक वाटर फीवर कहते हैं। ब्लैक वाटर फीवर क्यों कहते हैं ये भी समझाती हूँ आपको। जब आरबीसी फटता है, क्योंकि इनका हीमोजोइन है ब्लैक कलर का, तो जब आरबीसी फटेगा तो इनका जो हीमोजोइन, भाई काली काली चीज ब्लड में आएगी ना, और अगर काली चीज ब्लड में घूम रही तो तुम क्या दिखोगे, गोरे दिखोगे क्या रे? तो इसलिए इसमें जब आपकी मृत्यु होगी तो आप काले काले देखते हो, तो लोग कहते हैं हे भगवान मेरा लड़का तो ऐसे चला गया तो ऐसे गया था। तो बेटा वो जो काली चीज निकली ना वो थी ही आपकी हीमोजोइन ग्रेन्यूल्स, ठीक है। इसे हम परनीशियस malaria कहते हैं क्योंकि ये परनीशियस एनीमिया कॉज करती है। परनीशियस एनीमिया क्योंकि डिस्ट्रक्शन हो गया हीमोग्लोबिन का और आरबीसी फट रही है तो आपको एनीमिया होगा, ठीक है।
इसमें मास डिस्ट्रक्शन होता है। देखो इसी में ज्यादातर रसगुल्ला खाने बोला जाता है, ठीक है। मास डिस्ट्रक्शन मतलब बहुत ज्यादा आरबीसी डिस्ट्रक्ट हो रही है, और जो आपका हीमोग्लोबिन होता है वो भाई हीमोग्लोबिन रक्त, हीमोग्लोबिन तो वैसे ही हीमोजोइन में कन्वर्ट हो गया। दूसरी बात यह है कि जो नहीं भी हुआ तो हीमोग्लोबिन आपके ब्लड और यूरिन से, यूरिन से पास होने लगता है, क्योंकि आपका haemoglobin get converted into haemozoin, तो आपका जो ब्लैक, जो यूरिन होगा वो ब्लैक कलर का दिखाई देगा। It is very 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 dangerous type of malaria, ठीक है, बहुत डेंजरस टाइप की malaria है। इंक्यूबेशन पीरियड सिर्फ आपको दो malaria का याद करना है, वो है वाइवैक्स का 14 दिन और फैल्सीफेरम का 12 दिन। वाइवैक्स को रिलैप्स malaria कहते हैं क्योंकि 48 घंटे के बाद बुखार आता है, और फैल्सीफेरम में कंटिन्यूसली बुखार आता है। हीमोजोइन ग्रेन्यूल वाइवैक्स का लाइट ब्राउन कलर का है, इसका डार्क ब्राउन कलर का है। यही डार्क ब्राउन कलर का हीमोजोइन आप सुसु से भी बाहर निकालते हो, इसमें मृत्यु हो जाती है, दैट इज, और बुखार भी आता है, that is why it is called as black water fever, ठीक है। क्लियर हो गया, डन हो गया। अब कंट्रोल ऑफ malaria देख लेते हैं, कैसे कंट्रोल करें malaria को। भैया मच्छर मत पनपने दीजिए, ठीक है, तो आप इसमें इंसेक्टिसाइड डाला, डालिए, ऐसा नहीं female anopheles सिर्फ म-, प्लाज्मोडियम ही लेती हो, फाइलेरिया को भी ले लेती है, ठीक है। Now control can be achieved by क्या, वाटर कलेक्ट मत होने दीजिए, रेगुलरली रेजिडेंशियल एरिया के आसपास तो वाटर कलेक्ट होना नहीं चाहिए, रेगुलर क्लीनिंग होनी चाहिए आपके कूलर की, आपके वाटर टैंक की, आपके फिश, फिश टैंक की, और जहाँ पर भी पानी कलेक्ट है वहाँ पे लार्वा ईटिंग गंबूशिया फिश डालनी चाहिए। ये क्वेश्चन आता है बेटा, कौन सी फिश डालते हैं जिससे malaria का लार्वा, जो आपका गंबूशिया मॉस्किटो का लार्वा जो है, मॉस्किटो लार्वा देगी, नए मॉस्किटो बनेंगे वो ज्यादा फैलाएँगे malaria. तो कौन सी जो मच्छरनी है, कौन सा जो फिश है वो मच्छर के लार्वा को खाती है, तो गंबूशिया फिश, ये याद रखिएगा नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। साथ ही साथ इंसेक्टिसाइड को लगाइए ताकि मच्छर मर सके, ठीक है। और हमेशा जो है जो नालियाँ हैं, जो कलेक्टेड पॉन्ड्स हैं, छोटी छोटी नालियाँ हैं, इनको साफ करते रहिए, इनको ड्राई रखिए, ठीक है। और साथ ही साथ, अ, आपके लिए ट्रीटमेंट के लिए क्विनॉन टैबलेट्स होती हैं, ये आपको पता होना चाहिए कि malaria जो होता है उसके लिए ट्रीटमेंट के लिए क्विनॉन टैबलेट्स होती हैं, आजकल इसके इंजेक्शन भी आने लगे हैं, ओके। ये ओल्डेस्ट ड्रग है जो कि चिंचोना ग्रैंडिस नाम के ट्री से निकाली जाती है। क्लियर हो गया बच्चों जी, डन हुआ। So I think we have done with the life cycle, isn't it so easy? एक बार रिवाइज करवा देती हूँ, ठीक है। आओ बेटा टेंशन ना लिया करो यार, ठीक है, तुम्हारी मैडम है ना, तुमको एक बार रिवाइज करा देती है, आ जाओ। मच्छरनी ने काटा, मच्छर याद करो मेरे साथ, मच्छरनी ने सबसे पहले काटा, स्पोरोजोइट को दिया, स्पोरोजोइट लीवर में आया, ठीक है, लीवर की सेल में मोटा हो गया, शाइजोंट कहा इसको। शाइजोंट में क्या हुआ, मल्टीपल फिजन, ठीक है, बहुत सारे क्या बने, बहुत सारे क्या बने, मीरोजोइट। इस कहानी को शाइजोगोनी कहते हैं। अब आरबी जो आपकी हिपैटोसाइट सेल है फट, फट गई, ठीक है। अब मीरोजोइट या तो नए हिपैटोसाइट को इन्फेक्ट करे या तो वो ब्लड के माध्यम से होते हुए आरबीसी को इन्फेक्ट करे। आरबीसी को इन्फेक्ट किए तो उन्होंने अपना रूप ही, रूप ही बदल लिया, पहले रिंग शेप के हुए, ठीक है, पहले क्या हुए, रिंग, रिंग शेप के हुए, फिर ये जो है इन्होंने अपना वैक्यूल वैक्यूल सब इधर उधर बड़ा बड़ा बना लिया, न्यूक्लियस को फेंक दिया, it is called as trophozoite. Trophozoite और मैच्योर हुआ, it is called as schizont, ठीक है, शाइजोंट स्टेज है। पर ये कौन सी शाइजोंट स्टेज है, एरिथ्रोसाइटिक शाइजोगोनी, क्योंकि एरिथ्रोसाइट के अंदर हो रहा है। फिर इसमें भी मल्टीपल फिजन हुआ, पर इसके साथ साथ क्या डेवलप हुआ, हीमोजोइन ग्रेन्यूल, क्योंकि हीमोग्लोबिन का भी रप्चर हो रहा था इसमें।
फिर उसके बाद बहुत सारे मीरोजोइट बने, आरबीसी फट गई, ठीक है। आरबीसी फटी तो हीमोजोइन निकला, हीमोजोइन निकला तो पहला सिम्टम आया। अब पहला सिम्टम वाइवैक्स में कितने घंटे बाद? 48 घंटे के बाद दिखाई दे। पहला सिम्टम का मतलब इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है वाइवैक्स का? 14 दिन। पहला सिम्टम 14 दिन के बाद दिखेगा और हर अड़तालीस अड़तालीस घंटे में ये कहानी रिपीट होगी, इसलिए बुखार आता है, ठीक है। अब या तो ये मीरोजाइट नई आरबीसी को इन्फेक्ट करें या तो अपने आप को डेवलप करें, ठीक है। किसमें? मेगागैमेटोसाइट और माइक्रोगैमेटोसाइट। इसको कौन सक कर लिया? मॉस्किटो। जब मॉस्किटो ने सक किया तो इसने पहले मेगागैमेटोसाइट को थोड़ा डेवलप किया, मेगागैमीट बनाया, और माइक्रोगैमेटोसाइट को डेवलप किया तो माइक्रोगैमीट बनाया। मेल फीमेल दोनों के बीच में फर्टिलाइजेशन हुआ, जाइगोट थोड़ा इलोंगेटेड हुआ, ठीक है। तो इसको हमने क्या कहा? इलोंगेटेड हुआ, तो इसको हमने कह दिया ऊकाइनाइट। ऊकाइनाइट, हालाँकि नहीं याद करना इसको, पर मैंने बता दिया। फिर ऊकाइनाइट जो है इसके ऊपर क्या बना? सिस्ट बना। ऊकाइनाइट क्या किसमें कन्वर्ट हुआ बेटा जी? ऊसिस्ट। इसके अंदर क्या हुआ बेटा जी? बोलो माइटोसिस। क्या हुआ? माइटोसिस। और इस सिस्ट के अंदर बहुत सारे क्या बने? स्पोरोजोइट। उस सिस्ट फटा, स्पोरोजोइट उसके पूरे सलाइवरी ग्लैंड में आए, इसने किसी नए ह्यूमन को सक किया, स्पोरोजोइट दे दिया। क्लियर है? ये क्लियर हुआ। तो सबसे पहले क्या होती है? प्री इरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी, फिर इरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी, फिर एक्सो इरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी, और फिर उसके बाद मच्छर में आए मेल फीमेल। फिर क्या बना बेटा जी? जाइगोट आफ्टर फर्टिलाइजेशन। फिर क्या बना बेटा जी? ऊकाइनाइट इलोंगेशन ऑफ जाइगोट। फिर क्या बना? Oocyst. Oocyst structure, sporozoite release, human being को इन्फेक्शन। क्लियर है? सीक्वेंस रट गया सबको? रट गया सीक्वेंस? बस दो बार ये वीडियो और देख लेना, malaria you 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 चलते चलते, ठीक है? क्लियर हो गया? आइए अब आपकी एनसीईआरटी देख लेते हैं। सम ऑफ द, ये protozoan disease की सबसे इंपॉर्टेंट डिजीज थी, इसलिए मैंने एक अलग लेक्चर बनाया इसके लिए। Some of the human diseases caused by the protozoan two, जैसे कि malaria, ठीक है। malaria के चार species, plasmodium vivax, malariae, falciparum and ovale है, जो उसमें दिया नहीं है पर मैंने आपको बताया, ठीक है। जो अलग अलग प्रकार की malaria कॉज करते हैं। मेलिग्नेंट malaria कौन कॉज करता है? फैल्सीफेरम, ठीक है, और ये इससे मृत्यु भी हो सकती है, ठीक है। नाउ ठीक है, चलिए अब मैं आपको सीधे सीधे क्या बता देती हूँ, चलो पढ़ देती हूँ। <clears throat> चलो, तो सबसे पहले क्या होता है, ह्यूमन बॉडी के पास क्या है? स्पोरोजोइट, ठीक है। काहे से आया? फीमेल एनाफिलीज के बाइट करने से। उसके बाद ये लीवर सेल में गया, लीवर सेल में मल्टीप्लाई किया, फिर मल्टीप्लाई फटा लीवर सेल कहाँ आया? आरबीसी में। आरबीसी के साथ क्या होता है? आरबीसी के साथ हीमोग्लोबिन रप्चर होता रहा, एक टॉक्सिक सब्सटेंस बना हीमोजोइन। आरबीसी फटी और मीरोजोइट निकला और हीमोजोइन भी निकला, और हर तीन से चार दिन के बाद ये कहानी होती है, इसलिए बार बार फीवर आता है, ठीक। When female anopheles mosquito bite infected person, the parasite enter the mosquito, undergo the further development, ठीक है। उसके बाद मीरोजोइट मेल फीमेल में डेवलप हुए, फीमेल एनाफिलीज ने जो है चूस लिया, ठीक है। और उसके बाद पैरासाइट मल्टीप्लाई हुआ, ठीक है, पैरासाइट मल्टीप्लाई हुआ बेटा जी, ठीक है, मारकर गिर गया पर ठीक है, इसको स्टाइलस कहते हैं, ओके बाय द वे, ठीक। तो स्पोरोजोइट जो है वो मल्टीप्लाई हुआ और फिर जो पैरासाइट है वो मल्टीप्लाई हुआ और उसने स्पोरोजोइट बनाए मच्छरनी के अंदर। फिर मच्छरनी किस कहाँ पे? सलाइवरी ग्लैंड में। फिर मच्छरनी ने ह्यूमन बीइंग को काटा और फिर से स्पोरोजोइट ह्यूमन बीइंग में डाल दिया, ठीक है। तो कुल मिला के malaria के लिए दो होस्ट चाहिए, एक ह्यूमन और एक mosquito, to complete the life cycle, okay.
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए ये लाइफ साइकिल आपके एनसीईआरटी में दिया, एक बार समझ लीजिए। हालांकि मैंने सब समझा दिया आपको, अब, अब तो आप मुझे समझाओगे। मच्छर काटा, स्पोरोजोइट आए, लीवर के अंदर घुस गया, ठीक है, लीवर के अंदर क्या हुआ, एरिथ्रोसाइटिक शाइजोगोनी, ठीक है, फिर क्या बना, मीरोजोइट, हाँ हिपेटोसाइट फटी, हिपेटोसाइट फंसी तो आपके मीरोजोइट पैरासाइट, पैरासाइट, पैरासाइट लिखा, मैंने तो आपको नाम भी बताया है, ठीक है। मीरोजोइट आरबीसी के अंदर बना, ठीक है, आरबीसी फटी, फटी तो क्या रिलीज हुआ, मीरोजोइट रिलीज हुआ, और क्या रिलीज हुआ, हीमोजोइन। अब इसने क्या करना है, ठीक है, ये पूरी कहानी लीवर में चल रही है और ये आरबीसी वाली मैंने बता दी, ठीक है। ये मेल फीमेल बने, ठीक है, इनको आप गैमेटोसाइट कहते हैं। यहाँ पे मॉस्किटो जो है फर्टिलाइजेशन हुआ, फर्टिलाइजेशन बना, ये ऊसिस्ट है जिसके अंदर स्पोरोजोइट बन रहे हैं, ऊसिस्ट फटा और फिर से स्पोरोजोइट सलाइवरी ग्लैंड में रिलीज हो गए। तो कुल मिला के ये इसमें आई डोंट थिंक सो कोई कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए, तो बहुत ही लल्लू सा लाइफ साइकिल है। मैंने तो तुमको बड़ा ही एडवांस टाइप का लाइफ साइकिल बनाया, बहुत ही एडवांस टाइप का, ठीक है बच्चा जी। So I think we have done with this life cycle. I think you people noted down, down this life cycle. This is थोड़ा गचपट but this is the best, ठीक है। मैंने आपको एक लाइन, एक एक शब्द, अब तुम कोई भी मॉड्यूल सॉल्व कर लो, कोई भी बुक सॉल्व कर लो, और क्या नहीं बनता तुम मुझे बताओ, ठीक है। इसमें और भी फेजेस हैं क्रिप्टोमीरोजोइट, वो आपको जानना नहीं है। ऑब्वियसली एनसीईआरटी में तो कुछ भी नहीं लिखा था यार, उससे के उससे पहले भी, उसके साथ साथ मैंने एक बहुत बढ़िया एडवांस टाइप का लाइफ साइकिल बताया। इसके बाद अगर कुछ मिलेगा तो वो जरूरत का नहीं है। और ये भी चीज जो मैंने आपको बताई है, जो लोग बहुत ज्यादा एडवांस मॉड्यूल सॉल्व करता है ना उसके लिए, ठीक है। एनसीईआरटी में तो इसकी बहुत ही छोटी चीज दी है। आई होप कि जो मैंने आज आपको पढ़ाया है उसको पढ़ के आपको बहुत मजा आया है, ठीक है। अगर आप इसी तरीके का मजा चाहते हैं बच्चों जी, ठीक है, तो you can visit the website of Magnet Brains. वहां पर सारे लेक्चर्स जो है अरेंज मैनर पे आपको मिलते हैं। 12th के मैंने सारे लेक्चर, बहुत सारे चैप्टर के लेक्चर बना दिए, तुम लोग देखते क्यों नहीं हो? और देखो यार इतने शानदार जबरदस्त लेक्चर बनाया है मैंने, और दूसरों को बताओ कि शिप्रा मैम जो है बहुत अच्छा पढ़ाती है, ओके। और हम इस चैप्टर को जल्दी खत्म करेंगे इस उम्मीद के साथ। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट लेक्चर में, वेबसाइट विजिट करो, और नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको एक नेक्स्ट protozoal disease के बारे में पढ़ाऊंगी जो कि बहुत ही शानदार होने वाली है, ठीक है। तो बस मेरे साथ जुड़े रहिए। डॉक्टर तो मैंने आपको बनाना ही है, और एग्जाम में टॉप करने से आपको कोई रोक नहीं सकता, ये मेरी गारंटी है। और अगर आप मेरे बच्चे हैं तो definitely you will do it. See you in the next amazing lecture. तब तक थैंक यू सो मच बच्चों, एंड बाय बाय।